हेलो, हाय, नमस्ते सभी को मेरी तरफ से, और आप सबका स्वागत है Let's Crack UPSC CSE के platform के ऊपर। मैं हूं आपका दोस्त, आपका साथी, आपका गाइड, आपका teacher for the civil services dream that you have actually started upon. मेरा नाम है Pratik Nayak और मैं आपके लिए फिर से लेके आया हूँ हिस्ट्री, जहां हम लोग डिस्कस कर रहे थे कंसाइज कॉम्प्रिहेंसिव कोर्स के द्वारा कि हिस्ट्री को Tamil Nadu बोर्ड की बुक से कैसे रिवाइव किया जा सकता है, कैसे पढ़ा जा सकता है। और उसी के कंटिन्यूएशन में अगर आपने पिछले क्लासेस हमारे अटेंड किए होंगे ये सीरीज के, तो हमने आपको पढ़ाया था कि right from the previous classes we had discussed about what had happened. जैसे स्टोन एज के बारे में हमने एक ब्रीफ डिस्कशन की थी। स्टोन एज के बाद हम लोग इंडस वैली सिविलाइजेशन के ऊपर गए थे। इंडस वैली सिविलाइजेशन के बाद हम लोग ने वैदिक एज के ऊपर जाने की कोशिश की और आपको पढ़ाने की कोशिश की कि वैदिक एज में क्या हुआ। वैदिक एज में दो पार्ट के अंदर से हमने देखा कि एक तो अर्ली वैदिक एज और अर्ली के साथ साथ लेटर वैदिक एज की कहानी क्या है। सर बाय the way इन सब की टाइम पीरियड आपको लिख देता हूँ। इंडस वैली सिविलाइजेशन को 2600 बीसी से लेके 1800 बीसी तक देखा जाता है। वैदिक एज को देखा जाता है with reference to the period of around 1500 BC to 600 BC। और इसमें भी वैदिक एज के अंदर अगर आप देखोगे तो इसको भी दो पार्ट के अंदर डिवाइड करते हैं, that is the early Vedic age, the period from 1500 BC to 1000 BC, and we will find कि दूसरा है लेटर वैदिक एज जो 1000 बीसी से शुरू होते होते 600 बीसी तक आके आगे खत्म होगा सर। ठीक है, बात आगे चली, उसके बाद का जो पीरियड आया है वो पीरियड है महाजन पदों का पीरियड। ये वो कार्यकाल था जब भारत के अंदर 16 महाजन पदों का निर्माण हुआ था। ये 16 महाजन पद के कंटेम्प्रेरी पीरियड के अंदर ही बुद्धिज्म और जैनिज्म का भी ग्रोथ हुआ भारत में। बहुत सारे हेटेरोडॉक्स सेक्ट का डेवलपमेंट होता है, इसके बारे में भी हमने आपको पिछले क्लास के अंदर डिस्कस किया है। We have already covered and discussed in this classes. Okay, ये पीरियड है 600 बीसी से लेके करीबन अगर आप देखोगे तो हमको देखने को मिलता है 350 बीसी के बीच में, क्योंकि ये कार्यकाल है जहां पे ये 16 महाजनपद बुद्धिज्म जैनिज्म का ग्रोथ हुआ। इनफैक्ट इसी पीरियड के अंदर भारत में विदेशी आक्रमण भी होते हैं, जिसे हम लोग कहते हैं फॉरेन इन्वेजन्स। ये फॉरेन इन्वेजन्स को भी हमने आपको पिछले क्लास के अंदर पढ़ाया था कि इसके थ्रू सबसे पहले पर्शियंस भारत में यहाँ पे आक्रमण करेंगे, जिसे पर्शियन इन्वेजन ऑफ इंडिया कहते हैं। और उसके बाद gradually we will see the Greeks will also invade over India, जहां से ग्रीक इन्वेजन की शुरुआत हुई। तो we have discussed about the Persians and the Greek invasions, Buddhism, Jainism, महाजन पदों का निर्माण। Over a period of time हमने आपको बताया था कि मौर्यन इंडिया की शुरुआत होती है। ये वो एरा था जहां we will see कि भारतीय इतिहास के अंदर एक बहुत बड़ा एम्पायर बिल्डिंग की शुरुआत हुई। ये वो एम्पायर बिल्डिंग था जिसे हमने पिछले क्लासेस के अंदर देखा था, और 325 से लेके 185 बीसी तक का जो पीरियड है, ये पूरा का पूरा पीरियड को कहते हैं मौर्यन इंडिया। और वहां से ही हमने आपको पिछले क्लासेस के अंदर डिस्कस किया था, वो था post Mauryan India, and we had discussed about the post Mauryan India in a very comprehensive way, where we had talked about how the period from 200 BC to 300 CE India की हिस्ट्री कैसे चेंज होगी।
तो ये 500 साल का पीरियड हमने आपको पिछले क्लास के अंदर डिस्कस किया था और बताने की कोशिश की थी कि पोस्ट मॉडर्न इंडिया के अंदर कौन सी कौन सी डायनेस्टीज भारत के अंदर इनफैक्ट उभर के आती हैं। ये डायनेस्टीज में हमने नीचे तीन संगम एरा की डायनेस्टीज को देखा था कि कैसे किस तरह से चेरा डायनेस्टी, चेरा के साथ साथ चोला और चोला के साथ साथ पंड्या डायनेस्टी का ग्रोथ हुआ। इसी पीरियड के अंदर हमने ये भी देखने की कोशिश की कि दक्खन के अंदर कैसे सातवाहन डायनेस्टी निकल के आते हैं। ये सातवाहना के साथ साथ उड़ीसा में कलिंग के अंदर खारवेल करके एक राजा आपको देखने को मिलेगा, हमने इनके बारे में भी डिस्कस किया था। साथों साथ वी विल फाइंड कि यहाँ मगध से लेकर सेंट्रल इंडिया के अंदर दो डायनेस्टीज देखने को मिलेंगे। एक तो थे शुंग डायनेस्टी और शुंग के साथ साथ हमको देखने को मिलते हैं कण्व डायनेस्टीज। और फाइनली वी विल सी कि भारत के ऊपर विदेशी आक्रमण हो रहे थे। ये विदेशी आक्रमण मूलतः से चार अलग अलग वंशों के द्वारा किए गए। सबसे पहले इंडो ग्रीक्स आते हैं, इंडो ग्रीक्स का विदेशी इन्वेजन होगा। इंडो ग्रीक्स के साथ साथ अगर आप देखोगे तो हमको देखने को मिलते हैं सीथियंस। सीथियंस जिसे हम लोग शकास के रूप में पहचानते हैं, ये भी आता है। उसके बाद तीसरा देखोगे तो हमको देखने को मिलेंगे पार्थियंस, और पार्थियंस के साथ आखिर के अंदर अगर आप समझोगे तो हमें देखने को मिलते हैं कुषाण सर, ठीक है ना, समझे। तो इस तरह से हमने पोस्ट मॉडर्न इंडिया के बारे में देखा था। ये जो पूरा का पूरा पीरियड है, ये पीरियड है 200 बीसी से लेके 300 सीई तक का पीरियड। कितना है? 200 बीसी से लेके 300 सीई तक का पीरियड। इस पीरियड में हमने ये भी समझा था कि कैसे भारत के अंदर पॉलिटिकल चेंजेस आए, कल्चरल चेंजेस आए और इकोनॉमिक चेंजेस भी आए सर। ओके, तो we had discussed about the polity, economy, culture. और पिछले क्लास के अंदर तो मैंने आपको ये भी बताया था कि क्या इसे डार्क एज मानना कितनी हद तक सही है कि गलत है, उसके ऊपर भी हमने डिस्कशन किया था। आज फिर से क्लास को आगे चलाएंगे और समझने की कोशिश करेंगे कि अब gupta period की शुरुआत होती है और ये जो गुप्ता एज था ये शुरू होगा समवेयर बिटवीन 320 BC, 320 CE to 550 CE तक का। तो भारतीय इतिहास में आप देखोगे तो फिर से मौर्यस के बाद सेकंड बिग एम्पायर बनने की शुरुआत होगी गुप्तास की। ये गुप्तास के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे, but before proceeding further before Guptas मैं आपको वेलकम करना चाहूंगा कि आप हमारे अनअकैडमी के platform के ऊपर आइए। ये platform के अंदर आपको कॉम्प्रिहेंसिव कोर्सेज मिलेंगे, जीएस के, ऑप्शनल के, बाकी जितने भी सब्जेक्ट्स आप तैयारी कर रहे हो उन सब की आपको प्रिपरेशन मिलेगी। मैं वहां पे हिस्ट्री ऑप्शनल और हिस्ट्री जीएस पढ़ा रहा हूँ। इनफैक्ट मेरे नए कोर्सेज लॉन्च हो रहे हैं मॉडर्न इंडिया को लेके फरवरी के फर्स्ट वीक सेकेंड वीक तक आते आते, तो आपको उसका लाभ मिलेगा। आपको कुछ नहीं करना है, आपको अनअकैडमी की एप्लीकेशन के ऊपर जाना है और ये कोड को यूज करना है to get the maximum of discount, है ना। तो अभी तक तो 20% चल रहा था, डिस्काउंट आपको मिलता रहेगा, पर मैक्सिमम डिस्काउंट आपको मिलेगा अगर आप ये कोड PNLIVE यूज करेंगे। हमारी नई बैचेस शुरू हो रही है, आरंभ बैच अभी ही एक दिन पहले ही शुरू हुई है, इसमें भी आप ये ज्वाइन कर सकते हो by the taking the subscription of PNLIVE। ये बैच में इंडिया के टॉप मोस्ट एजुकेटर्स इसका इसका पार्ट है, आप जरूर से इसके अंदर जुड़िए। हमारी <clears throat> NCERT की बैचेस भी शुरू हो रही है। अगर आप एनसीईआरटी का खाली फाउंडेशन करना चाहते हो तो आप इसके अंदर भी ज्वाइन कर सकते हो। बाकी अगर आपको कोई क्वेरी है regarding subscription, you can call on this number. We have got some EMI zero percent facility available as well, है ना। तो ये भी बहुत फायदेकारक होगा। नए ऑफलाइन सेंटर हमारे शुरू हो गए दिल्ली में, राजेंद्र नगर में, जिसे दिल्ली की प्रिपरेशन के लिए, तो जो लोग ऑफलाइन में पढ़ना चाहते हैं वो हमारे टॉप मोस्ट एजुकेटर्स के थ्रू पढ़ सकते हैं। बाकी हमारे इंटरव्यू गाइडेंस कोर्स के अंदर भी आप पार्टिसिपेट करिए, आपको यूपीएससी की तैयारी में बहुत ही फायदा मिलेगा। खैर चलते हैं आगे और समझने की कोशिश करते हैं with reference to the Guptas, और गुप्तास की कहानी किस तरह से चली है, इनका इतिहास कैसा रहा है, ये कहाँ से कहाँ तक पावर के ऊपर आए हैं, इन सब के ऊपर हम लोग चर्चा करेंगे सर, ठीक है। अब देखिए कि जो गुप्ता डायनेस्टी है या gupta empire है, इसके ऊपर थोड़ी बहुत बातें कर देते हैं और समझने की कोशिश करते हैं कि how the origin of the Guptas had taken place. Okay, तो मैंने आपको पिछले क्लास के अंदर बताया था कि 200 बीसी से लेके 300 सीई, मतलब कितना साल का पीरियड हो गया, 500 ईयर का पीरियड सर। ओके, ये जो 500 साल का पीरियड था इसमें भारतीय इतिहास बहुत ही फ्रेगमेंटेड था सर। ओके ना, समझे। तो इसको काफी लोग कहते हैं कि भाई भारत के इतिहास के थ्रू अगर आप समझने की कोशिश करोगे तो आपको फ्रेगमेंटेड पॉलिटी देखने को मिलेगी। फ्रेगमेंटेड पॉलिटी का मतलब यह है कि एक ऐसी राज्य व्यवस्था है जहां पे we will see कि सब कुछ बिखरा बिखरा सा है। So there is no standardization, there is no we can say a single dynasty that is ruling over the country, because कहीं पे ये संगम डायनेस्टी के रूलर्स थे, बीच में सातवाहनास थे, ऊपर खारवेल थे, मगध और सेंट्रल इंडिया के अंदर शुंग और कण्व डायनेस्टीज थी, और फिर विदेशी आक्रमण भी आपको हो रहे थे, तो कुषाण से लेके इंडो ग्रीक से लेके सीथियन से लेके, तो कोई स्टैंडर्डाइजेशन नहीं था, पॉलिटिकल फ्रेगमेंटेशन थी। गुप्ता का उदय करीबन 320 के आसपास हुआ, 320 सीई के आसपास आपको यहाँ से देखने को मिलेगा, मतलब जीरो के इस साइड हम लोग आ चुके हैं by the way sir. Okay, अगर आप टाइम स्केल के हिसाब से जाओगे, क्योंकि जीरो एक हाइपोथेटिकल बेंचमार्क है जिसके पहले बिफोर कॉमन एरा लिखा जाता है, और जीरो के बाद वाला जो टाइम पीरियड है उसे क्या कहते हैं, that is called as the the common era sir. Okay, तो मौर्यन एम्पायर और post Mauryan, post Mauryan India 200 BC से लेके 300 सीई तक का पीरियड है sir. Okay, this is the period from 200 BC to 300 CE, because ये ट्रांजिटरी जोन है तो इसमें बीच में जीरो आ जाएगा एक हाइपोथेटिकली, क्योंकि हम लोग कॉमन एरा में आ गए। जीरो का मतलब ऐसा है, सामान्य रूप से हिस्टोरिकल सेंस में अगर आप देखोगे तो ये वो साल है जो यीशु मसीह के साथ जोड़ा गया है, मतलब जीसस क्राइस्ट के साथ आपको जुड़ा हुआ मिलेगा सर, ठीक है। So what do we see over here कि when we see the whole picture of the post Mauryan India, हम लोग पोस्ट मौर्यन पीरियड को ओवरऑल समझने की कोशिश करते हैं तो हमें एक तो पहले तो ये जानकारी मिलती है कि अलग अलग पीरियड्स में अलग अलग बेसिस के रूप में इसका डेवलपमेंट हुआ है सर, ठीक है। अब इसमें gupta period कहाँ से आया, किस तरह से निकल के आया, थोड़ी बहुत उनकी बात कर देते हैं सर, ठीक है। अब नया टॉपिक आप दे दीजिएगा, अगर आपने बुक में लिख रहे हो तो that will be very good sir, ठीक है ना, समझे, क्योंकि the period from 320 to 550 CE sir, है ना, 320 CE to 550 CE, this is the period of the Gupta age sir, ठीक है। अब इसके बारे में हम लोग को दो प्रकार के सोर्सेज अवेलेबल हैं।
There are literature sources और लिटरेचरी सोर्सेज सर, ठीक है ना, समझे, जहां we will come to know कि किस तरह से साहित्य का निर्माण हुआ है और उसके आधारित डेवलपमेंट होगा। And second sources are archaeological sources. Archaeological sources का मतलब है कि पुरातात्विक आधारित इनफैक्ट है ना जो सोर्सेज है उसकी भी हमको जानकारी मिलेगी। सो, gupta period एक ऐसा पीरियड है जहां हमको लिटरेचर और आर्कियोलॉजी इन दोनों के बारे में जानकारी मिलती है। लिटरेचर में बहुत सारी बुक्स है, खास करके अगर आप देखोगे तो रिलीजियस लिटरेचर हमको देखने को मिलेगा जो गुप्तास के बारे में नॉलेज देंगे। और आ, हमको ये भी देखने को मिल रहा है कि बहुत सारे फॉरेन ऑथर्स भी थे जो gupta period के बारे में लिखते हैं। जैसे फाहियान का नाम सुना होगा आपने, फाहियान। फाहियान एक ऐसा व्यक्तित्व है जो सेक्युलर लिटरेचर के लिए जाना गया है क्योंकि वो भारत में gupta period में आया था, उसने किताब लिखी थी फोक्योकी। तो फोक्योकी के अंदर we will see कि he had mentioned about the experiences of what was happening in the Gupta period. खैर फाहियान की स्टोरी में ये भी आपको देखने को मिलता है कि वो चंद्रगुप्त टू के सिवाय बाकी सबका नाम लिखेगा। So bearing the name of Chandragupta two, he is mentioning name of other people and other kings around him, कि भाई uh, या overall other socio cultural system around him sir, ठीक है। तो उसके ऊपर भी चर्चा करने की कोशिश करेंगे और साथों साथ हमको आर्कियोलॉजिकल सोर्सेज मिलते हैं। ये आर्कियोलॉजिकल सोर्सेज में we will find कि बहुत सारे इंस्क्रिप्शंस मिल जाएंगे। ये इंस्क्रिप्शंस के अंदर अगर आप समझोगे तो हमारे पास बहुत सारे एपिग्राफ्स का एक प्रकार आपको मिल जाता है सर, ठीक है। gupta period के अंदर आपको कॉइन्स की काफी सारी उपयोग होगी, जिसे न्यूमिस्मेटिक्स कहते हैं। क्या कहते हैं? न्यूमिस्मेटिक्स सर, ठीक है ना, समझे। तो कॉइन्स की भी हमारे पास बहुत सारी अच्छी खासी नॉलेज है सर, ओके। gupta period में वी विल सी कि बहुत सारे मॉन्यूमेंट्स बनते हैं अलग अलग प्रकार के। ये मॉन्यूमेंट्स का स्टडी करते हुए इसके ऊपर भी हमको इंस्क्रिप्शंस मिलेंगे, उससे भी हम लोग आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि गुप्ता की हिस्ट्री कैसी हुआ करती थी सर, ओके ना, समझे। गुप्ता में मोटे मोटे तौर के ऊपर हमें पांच राजाओं को याद रखना है, the kings of the Gupta dynasty sir, okay ना, समझे। तो आप ये एक टाइमलाइन दे सकते हो गुप्ता किंग्स के बारे में, just to understand in a chronological way की कैसे शुरू हुआ था सर, ठीक है। तो गुप्ता डायनेस्टी की शुरुआत में वी विल सी कि सामान्य रूप से दो राजाओं को जोड़ा गया है, एक का नाम है श्री गुप्त और दूसरा का नाम है घटोत्कच गुप्त सर, ठीक है ना, समझे। वी विल सी कि श्री गुप्त एंड घटोत्कच गुप्त इनको मूलतः से कोई इंपीरियल राजा के रूप में कंसीडर नहीं किया गया है गुप्ता हिस्ट्री के हिसाब से। So from the Gupta history this two kings are not seen as a important kings, okay. ये खाली अपने आप को राजा के रूप में पहचानते थे सर, ठीक है। But over a period of time somewhere in 320 CE we will see कि यहाँ से ही एक राजा निकल गया जिसका नाम था चंद्रगुप्त वन सर, ठीक है ना, समझे। ये चंद्रगुप्त वन तक आते आते वी विल सी कि गुप्ता डायनेस्टी एक इंपीरियल डायनेस्टी के रूप में निकल के आ गई। ये चंद्रगुप्त वन के बाद over a period of time Samudragupta जो इनका संतान के रूप में आपको यहाँ से देखने को मिलेगा वो पावर के ऊपर आते ही इन्होंने साम्राज्य साम्राज्य विस्तरण किया। समुद्रगुप्त के बाद वी विल सी कि चंद्रगुप्त टू आपको देखने को मिलेंगे। चंद्रगुप्त टू के समय पे भी साम्राज्य विस्तरण काफी होता है सर, ठीक है। उसके बाद हमको कुमार गुप्त देखने को मिलते हैं, इनके समय पे भी वी विल सी कि फॉरेन इन्वेजन हुए but he was able to stop. और उसके बाद स्कंदगुप्त देखने को मिलते हैं सर, ठीक है ना, समझे। ये मुख्य पांच राजा आपको गुप्ता डायनेस्टी के देखने को, एक दो तीन चार पांच है ना, समझे। ये पांचों के पांचों राजा हमारे लिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि इन्हीं के इर्द गिर्द पूरी गुप्ता की हिस्ट्री चलती है।
स्कंदगुप्त के बाद जो बाद में जो राजा आएंगे इनको कहते हैं लेटर गुप्तास, है ना। ये लेटर गुप्तास की कहानी आपको ये देखने को मिलेगी कि ये उतने स्ट्रांग नहीं थे, ये उतने शक्तिशाली नहीं थे, and because they were not that much strong and powerful, eventually Gupta empire decline की तरफ चला जाएगा। ये डिक्लाइन कैसे हुआ उसके ऊपर आगे क्लासेस के अंदर डिस्कस करेंगे। पहले अभी हम लोग समझने की कोशिश करते हैं इनकी पॉलिटिकल हिस्ट्री और देखते हैं कि इनके सोर्सेज कौन से कौन से हुआ करते थे सर, ठीक है ना, समझे। पहले सोर्सेज देखेंगे, सोर्सेज के बाद हम लोग इनकी ओरिजिन के ऊपर डिस्कशन करेंगे, ओरिजिन के बाद इनकी पॉलिटिकल हिस्ट्री के ऊपर डिस्कस करेंगे। जब ये खत्म हो जाएगा तो we will try to discuss about the administration, we will try to discuss about the economy, we will try to discuss about the art and culture, and finally we will try to see the decline of the Gupta period sir, ठीक है ना, समझे। तो बहुत लंबी कहानी है क्योंकि हम लोग को सोसाइटी के बारे में भी डिस्कस करना है, हमें बेसिकली आर्ट एंड कल्चर के बारे में भी डिस्कस करना है। gupta period को काफी लोग हिस्ट्री में गोल्डन एज के पीरियड में पहचानते हैं, तो हम लोग शायद ये भी एक ओवरव्यू लेने की कोशिश करेंगे कि क्या gupta period सच्ची में गोल्डन एज था कि नहीं था, was the Gupta period in reality a golden age of Indian history और not sir, ठीक है। So there are multiple dimensions, multiple themes related to the Gupta period. तो अभी तो हम लोग सबसे पहले सोर्सेस पॉइंट ऑफ व्यू से देखते हैं। इतना बड़ा एम्पायर मौर्यस के बाद किसी ने भारत में बनाया था तो gupta period नहीं बनाया था सर, ठीक है ना, समझे। तो ये हमें आइडिया रहना चाहिए कि कौन सी कौन सी डायनेस्टीज किस तरह से आती है और कैसे ये लोग पावर के ऊपर आए, इनकी कैसे बैकग्राउंड चलती है, इसके ऊपर भी थोड़ी बहुत डिस्कशंस करेंगे सर, ओके। तो सबसे पहले देखने की कोशिश करते हैं the origin of the Gupta dynasty, और उससे भी पहले हम लोग देख रहे हैं अभी सोर्सेज के ऊपर से सर, है ना। तो we are discussing the sources of the Gupta period, then will jump to the origin part, and then we'll discuss about the political history, the administration and the other stories related to the Gupta sir, है ना, कि किस किस तरह से चलता है, फाहियान ने क्या बताया है, चंद्रगुप्त टू, समुद्रगुप्त टू, ये समुद्रगुप्त की कहानी किस तरह से चलती है, और फिर इनका कल्चर के हिसाब से क्या कंट्रीब्यूशन रहा है, लिटरेचर के हिसाब से क्या कंट्रीब्यूशन रहा है, मेडिसिन में क्या कंट्रीब्यूशन रहा है, वो भी हम लोग समझेंगे सर, ठीक है ना, समझे। तो पहले बुक से ही हम लोग समझने की कोशिश करते हैं कि किस तरह से यहाँ से डेवलपमेंट होगा, एंड we will find कि ये गुप्ता की ओरिजिन कहाँ से कहाँ तक निकल के आई है सर, ठीक है। अब अगर आपको गुप्ता को समझना है तो हमें फिर से पोस्ट मॉडर्न इंडिया को देखना पड़ेगा सर, ओके, क्योंकि पोस्ट मॉडर्न इंडिया 200 बीसी से लेके 300 सीई तक पीरियड था सर, ओके ना। अभी हमने आपको पिछले क्लासेस के अंदर भी यही नक्शे के द्वारा, बाय the way ये नक्शा कभी मैप कोई किताब में नहीं दिया गया है सर, ठीक है ना, समझे। This is just for the representation. आप में से काफी सारे बच्चे पूछ रहे होंगे, बोले मास्टर ऐसा कैसा नक्शा बना दिया तुमने सर, ठीक है। ये नक्शा तो खाली आपको समझाने के लिए बनाया गया है सर, ठीक है ना। This map has been drawn just to make you understand and aware about कि कैसी पॉलिटिकल हिस्ट्री रही है उस पीरियड के अंदर सर, ठीक है ना, समझे।
तो कहानी आपको ये मिलती है कि somewhere in the post Mauryan period we will see कि there was a vacuum, और ये वैक्यूम का लाभ अल्टीमेटली गुप्ताज उठाने की कोशिश करेंगे सर। ओके, तो एनसीईआरटी के अंदर ये किताब में भी यही लिखा गया है, the period from 300 to 700 as a classical pattern of the imperial rule evolved, paving the way for the state formation in many regions. मतलब यह है कि फिर से एक साम्राज्यवादी शक्तियों का उदय डेवलपमेंट होने की शुरुआत होगी। During this period, the Gupta kingdom emerged as a great power and achieved the political unification of a large part of the Indian subcontinent. Obvious था कि भाई इतना बड़ा पॉलिटिकल क्राइसिस से भारत को निकाला है गुप्ता राजाओं ने सर, ठीक है। आप देख सकते हो कि कितनी बड़ी क्राइसिस हुआ करती थी, फिर से वहां से एक पॉलिटिकल हेजिमनी एस्टेब्लिश करना कोई छोटी मोटी बात नहीं थी सर। गेटिंग my point, okay ना, समझे। This is also a period where a strong central government bringing many kingdoms under it hegemony also took place sir, ठीक है। कि ऑब्वियस था कि भाई एक बड़ा मजबूत राजा आया तो मजबूत राजा आने के कारण हमको ये भी देखने को मिल रहा है कि छोटे राज्य उसके अंडर में आ गया। samudragupta के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे आगे क्लासेस में। In the future classes will be discussing about the role of Samudragupta and what had happened during the reign of Samudragupta, क्योंकि samudragupta ने जब दक्षिण भारत के अंदर अपना कैंपेन चलाया था तो उसका परिणाम क्या होता है सर, ठीक है ना, समझे। तो feudalism as an institution began to take root during this period with an effective guild system and overseas trade, the Gupta economy boomed, okay ना, समझे। अब देखिए कि एक शब्द लिखा गया है फ्यूडलिज्म सर, ओके। ये शब्द के ऊपर मैं आऊंगा पर अभी नहीं आ रहा हूं क्योंकि मुझे डिस्कस करना है पहले तो सेंट्रल स्टेट के बारे में, फिर सामंतवाद की कंडीशंस के ऊपर आऊंगा कि फ्यूडलिज्म है क्या सर, ठीक है। तो फ्यूडलिज्म एक ऐसी व्यवस्था है जो जमीन आधारित है, जो स्ट्रॉन्ग सेंट्रल पावर की एग्जिस्टेंस को डिनाई करती है और weak central power with strong regional powers की कहानी चलती है सर, ठीक है। gupta period के लेटर स्टेजेस के अंदर फ्यूडलिज्म की भी शुरुआत होगी, ये भी हमको यहाँ से देखने को मिलेगा सर, ठीक है। ये gupta period ही था जहां पे संस्कृत लिटरेचर का बहुत बड़ी मात्रा में डेवलपमेंट हमको यहाँ से देखने को मिल जाता है, आर्किटेक्चर और स्कल्पचर का डेवलपमेंट देखने को मिल जाता है। इस पीरियड के अंदर भारत के अंदर ओवरऑल लिविंग स्टैंडर्ड जो है वो बढ़ते हैं, एजुकेशन, आर्ट और साइंस के अंदर भी विज्ञान का भी विकास आपको इस पीरियड के अंदर से देखने को मिलेगा। और काफी लोग इसके अंदर से इनफैक्ट ये बताने की कोशिश करते हैं कि गुप्ता एज कैसा था, एक गोल्डन एज का प्रकार था सर, ठीक है ना, समझे। तो बुक में भी इसके बारे में डिबेट दी गई है, there is already a debate given in the book कि क्या गुप्ता एज एक गोल्डन एज का प्रकार था कि नहीं था। तो उसको लेके अलग अलग प्रकार की परिभाषा है, लोगों की अलग अलग थॉट्स है। कुछ लोग कहते हैं कि भाई ये गोल्डन एज था, कुछ लोग मना करते हैं सर, ठीक है ना, समझे। तो हम लोग जब ये क्लास को खत्म करेंगे या ये सेशंस को जब खत्म करेंगे तो ये गोल्डन एज के कंसेप्ट के ऊपर भी मैं आपको लेके आऊंगा सर, ठीक है ना, गेटिंग माय पॉइंट, ओके। तो कुछ लोग इसको क्लासिकल एज के रूप में पहचानते हैं। There are some scholars and some we can say experts who say that this was more of a classical age rather than a golden age. अब ये क्लासिकल एज और गोल्डन एज के बीच में फर्क क्या है, इसके ऊपर भी चर्चा करेंगे, बट पहले आगे चलते हैं और समझने की कोशिश करते हैं कि गुप्ता के सोर्सेज कौन से कौन से थे कि इतना बढ़िया एम्पायर बनाया भाई तुमने सर, ठीक है, इतना बढ़िया एम्पायर सोर्सेज के बिना कैसे पॉसिबल है सर, ठीक है ना, समझे। So let us try to see the sources of the Gupta period कि भाई इनमें कौन से कौन से सोर्सेज हमारे पास मिल जाते हैं सर, ठीक है।
तो गुप्ता एरा में दो प्रकार के सोर्सेज प्रोमिनेंट थे सर। एक तो था लिटरेरी सोर्स, जिसे मैंने कहता हूँ कि साहित्य का स्रोत है, और दूसरा अगर आप देखोगे तो हमको मिलेगा आर्कियोलॉजिकल सोर्स। बेसिकली एक ऐसा सोर्स है जो पुरातत्व का आधारित है। मैंने आपको बताया कि ऐसा कॉइन्स हो गया, मॉन्यूमेंट्स हो गया, इंस्क्रिप्शंस हो गया, उन सब का स्टडी करने के बाद we will come to know about what has been the existence and how they had come to power और what is the political history overall around them sir, ठीक है ना, समझे। तो इन दोनों के बेसिस के ऊपर से समझने की कोशिश करते हैं कि गुप्ता की कहानी किस तरह से चलती है और सोर्सेस की इंपॉर्टेंस क्या है सर, ठीक है। अब याद रखिएगा कि लिटरेचर की जब हम लोग बात करेंगे, when we try to understand the literary sources of the Gupta period, हम लोग के पास बहुत सारे लिटरेरी सोर्सेज अवेलेबल है सर, ठीक है। अब कौन से कौन से सोर्सेज अवेलेबल है देखोगे तो सबसे पहले लिटरेचर की हम लोग जब बात करें, when we try to understand the story of the literary sources of the Gupta period, तो we should know कि the literary sources includes the period where the compilation of multiple books were written down sir, ठीक है। अब gupta period में आपको देखने को मिलेगा कि एक साहित्य बन के आया है जिसे हम लोग कहते हैं स्मृति साहित्य सर, ठीक है ना। ये जो मैं हाईलाइट कर रहा हूँ, मार्क कर रहा हूँ, उसे स्मृति साहित्य कहते हैं। अब ये है क्या, what is स्मृति साहित्य और स्मृति लिटरेचर सर, ठीक है ना, समझे। तो याद रखना कि इन द मौर्यन और in the Gupta period the compilation of the whole Vedic corpus took place, है ना। वैदिक कॉर्पस का मतलब है वेदों की जो संहिता है उन सब का कंपाइलेशन gupta period में हुआ है। अब इसमें बहुत सारा साहित्य श्रुति में था, श्रुति में वेद, ब्राह्मणीय उपनिषद और साथों साथ अरण्यकास का निर्माण आपको मिलेगा। सो इनिशियली जो वैदिक लिटरेचर बन के आया था, in the initial period when the Vedic literature was being formed, that literature was actually called as the Shruti literature, okay, जो श्रुत के रूप में था, श्लोक के रूप में था, इनिशियली एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन में पास ऑन हुआ करता था। ये जो श्रुति लिटरेचर है इसके अंदर से हमको ये देखने को मिलता है कि एक और डिराइव्ड लिटरेचर निकल गया है जिसे हम लोग कहते हैं स्मृति लिटरेचर, ओके, जो श्रुति में से डिराइव होके आया है। इसे स्मृति कहते थे मूलतः से क्योंकि ये मेमोराइज किया जाता था, ये भी generation to generation pass on हुआ है। ये स्मृति लिटरेचर में वेदांग का निर्माण हुआ, वेदों के अंग कहते हैं। इसी के अंदर से आपको दर्शन का भी विकास होगा जिसे हम लोग कहते हैं इंडियन स्कूल्स ऑफ फिलोसफी। इसी के अंदर से आपको उपवेदों का निर्माण देखने को मिलेगा। उपवेद का मतलब बेसिकली ऐसा वेद जो वेद में से डिराइव हुए हैं। और साथों के साथ आपको एपिक्स मिलेंगे, महाभारत, रामायण जैसे आपको एपिक्स मिल जाते हैं, उनका भी आपको इंपॉर्टेंस मिलेगा। अब ये जितने भी हैं ये सब स्मृति के पार्ट है। अब ये स्मृति में बेसिकली बहुत सारी कमेंट्रीज लिखी जाती है। ये कमेंट्रीज बेसिकली उस पीरियड के अंदर एक्सपर्ट्स थे, ऑथर्स थे, उनके द्वारा लिखी गई थी। ये स्मृति के अंदर उन्होंने बताया था कि समाज व्यवस्था कैसी होनी चाहिए, राज्य व्यवस्था कैसी होनी चाहिए, अर्थव्यवस्था कैसी होनी चाहिए, what should be the duty of the king, what should be the duty of a human individual, what should be the duty of a parent, what should be the duty of a daughter. ये सब कुछ बेसिकली हम देखते हैं कि स्मृति, स्मृति के अंदर लिखी गई है और इसमें एक से ज्यादा ऑथर्स के द्वारा स्मृति लिटरेचर कंपाइल किया गया है। जैसे मनुस्मृति, अगर आपने समझ सुना होगा, ये शब्द सुना होगा, मनुस्मृति एक ऐसी किताब है वी विल सी कि जो काफी कंट्रोवर्सी में भी रही है, पर मनु के द्वारा एक स्मृति दी गई थी। मनु बेसिकली एक ह्यूमन हुआ करते थे, एक एक्सपर्ट हुआ करते थे, ऑथर हुआ करते थे, जिन्होंने अपने थॉट्स दिए थे कि समाज की व्यवस्था ऐसे चलनी चाहिए सर, है ना। So Manu had given his own smriti, उन्होंने अपनी स्मृति दी थी। वैसे काटियान करके एक ऑथर थे, नारद करके एक ऑथर थे, विष्णु करके हुआ करते थे, बृहस्पति हुआ करते थे, इन सबों ने भी अपनी अपनी स्मृति इस पीरियड में कंपाइल की थी सर, ठीक है ना। So other than Manu, we will also find other people. This people included people like Narada, Vishnu, Brihaspati and Katyayan who had given the Smriti. These Smritis were actually a commentary on the law. This included the social law, the professional law, the personal law, and also the conduct which should be included by the king and a common man as well, sir. ठीक है ना, स्मृति तो बहुत बड़ी वास्ट है सर, ओके। इसके ऊपर अगर आप ऑप्शनल के पॉइंट ऑफ व्यू से देखोगे तो अलग से बहुत ही भारी भारी सवाल आ जाता है। खैर आपको जीएस के पॉइंट ऑफ व्यू से एक बेसिक आइडिया तो होना चाहिए कि what and how the Smriti literature has been compiled, okay ना, समझे कि किस तरह से स्मृति लिटरेचर का कंपाइलेशन आपको मिल जाता है सर, ठीक है ना, गेटिंग पॉइंट, ओके। तो नारद, विष्णु, बृहस्पति, काटियान के द्वारा स्मृति लिखी गई। इसमें गुप्ता राजाओं के बारे में भी लिखा गया है, कहीं कहीं पे हमको मिल जाता है सर, ठीक है ना, गेटिंग पॉइंट, ओके। इसके सिवाय वी विल फाइंड कि एक बुक आपको देखने को मिलेगी जिसका नाम है नीति सार, है ना, देख रहे हो यहाँ पे सर, ठीक है ना, अभी मैं हाईलाइट कर रहा हूँ ये वाला। अब what is the significance of this book called as Nitisara, ये नीतिसार का क्या महत्व है, उसकी क्या इंपॉर्टेंस रही है, याद रखना। स्मृति तो होपफुली आपको समझ में आ गई होगी सर, है ना। तो मनुस्मृति इससे पहली है, Manusmriti is the oldest of the one, okay ना, समझे। अगर आपको पूछा जा सकता है, आपको पूछा जा सकता है कि लिटरेरी सोर्सेज के अंदर कौन सी पुरानी है कौन सी नई है, तो Manu is the oldest one, बाकी सब ये पोस्ट मौर्यन से लेकर gupta period के अंदर कंपाइल हुए थे सर। खैर दूसरी आपको देखने को मिलती है कावंडक की नीतिसार, है ना। ये नीतिसार मूलतः से एक पॉलिटिकल वर्क है जो राजा को एड्रेस की गई है। अगर आपको थोड़ी बहुत चीजें कौटिल्य की याद होगी तो कौटिल्य जी के द्वारा लिखा गया था अर्थशास्त्र, है ना, विष्णुगुप्त ने लिखा था। और what is the significance of Arthashastra, अगर आप अर्थशास्त्र की सिग्निफिकेंस को देखने की कोशिश करोगे, क्या थी उसकी प्रासंगिकता? अर्थशास्त्र की प्रासंगिकता ही यही हुआ करती थी कि it was a book that was address to the king only.
और अर्थशास्त्र में कौटिल्य ने राजा को प्रिस्क्रिप्शंस दिए थे। प्रिस्क्रिप्शंस का मतलब है कि what are the dos and don'ts the king has to be carried upon sir, है ना, किस किस प्रकार के डूज एंड डोंट्स राजा को अपने ध्यान में रखने हैं, किन चीजों का उपयोग करना है, किन चीजों का नहीं करना है, शासन चलाते समय कहाँ पे बहकना नहीं है, कहाँ बुद्धि से अपनी विवेक से अपना परिचय देना है सर, ठीक है। वो एक प्रिस्क्रिप्शन का बुक था, वो एक मैं कहूंगा रूल्स था, वो एक गाइडेंस का प्रकार था जो राजा को बोला गया था या राजा को दिया गया था बाय द किंग, है ना। The king had given to the sorry the Kautilya had given to the king and Kautilya had given specifically कि भाई ये इस तरह से आपको इसको देखना है और इस तरह से इसके सिस्टम को चलाना है सर, ठीक है ना, स्टेट को। अब कौटिल्य की बुक तो बहुत पुरानी हो गई थी क्योंकि वो तो मौर्यन पीरियड के थी सर, है ना, समझे, क्योंकि वी विल सी कि मौर्यन पीरियड तो कितना पुराना है आप देख ही पा रहे हो यहाँ से सर, ठीक है ना, समझे। gupta period तो इसके बाद आता है सर 320 सीई के अंदर, मतलब 600-700 साल पुराना हो चुका है। तो इस पीरियड में एक ऑथर आए जिनका नाम था कमंडक सर, है ना, नाम याद रखेगा सर, कभी कभी आपको पूछा जा सकता है सर, ठीक है ना, getting point, okay. So there is this author called as Kamandak. Kamandak के द्वारा एक किताब लिखी गई जिसका नाम है Nitisar, okay. In this book Kamandak addresses कि what should be the ideal work that the king should do, what are the do's and don'ts of taking certain decisions, how you should address your political issues, how you should take care of the economy, how you should take care of the social order as well. तो बहुत सारी प्रिस्क्रिप्टिव पर्सपेक्टिव जो पहले भी ऑलरेडी कौटिल्य के द्वारा दी गई थी उसको रिवाइव किया गया है। देखिए भारतीय इतिहास की एक खासियत रही है सर, ओके, कमेंट्रीज लिखी जाती है on the original works because original works की जो फंक्शनिंग है उसमें अगर कहीं ना कहीं समय जाते थे प्रॉब्लम्स आ रहे हैं, उसके अंदर इंटरप्रिटेशन बदलना है, उसके अंदर ओपिनियन बदलना है, तो वो सब भी किया जा सकता है। Everything has to be worked upon sir, okay. और नीतिसार एक ऐसी बुक है जो मेनली अगर आप देखोगे तो कमेंट्री के पॉइंट ऑफ व्यू से है, प्रिस्क्रिप्शन के पॉइंट ऑफ व्यू से है, और जो कौटिल्य के द्वारा बुक दी गई थी उसी के ही कंटिन्यूएशन में भी आपको मिलेगी सर, ठीक है ना, समझे। तो कामंडक ने नीतिसार लिखी हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाती है ये दोनों स्मृति सर, ठीक है। इसके सिवाय वी विल फाइंड कि विशाख दत्त करके एक इनके कोर्ट ऑथर हुआ करते थे सर, ठीक है ना, चंद्रगुप्त टू के कार्यकाल के समय पे। इनके समय पे वी विल फाइंड कि दो बुकें लिखी जाती हैं, एक तो है मुद्र राक्षस और एक है देवी चंद्रगुप्तम। एक है मुद्र राक्षस और एक है देवी चंद्रगुप्तम। अब इन दोनों बुक्स का इंपॉर्टेंस क्या है सर, ठीक है। मुद्र राक्षस एक ऐसी किताब है, सुनिए मेरी बात, मुद्र राक्षस एक ऐसी किताब है, this book actually discusses about how Chandragupta Maurya with the aid and advice of Kautilya came to power in Magadh, how Chandragupta Maurya was able to topple the Nandas and eventually how Kautilya was able to help Chandragupta Maurya to consolidate the power in Magadh.
विशाख दत्त और चंद्रगुप्त मौर्य के बीच में नहीं नहीं करके 600 साल का अंतर है, 600 इयर्स, क्योंकि विशाख दत्त तो gupta period से थे। Vishakh Dutt belong to the Gupta period. मुद्र राक्षस की कहानी में यह है कि कौटिल्य ने जब चंद्रगुप्त मौर्य को गद्दी के ऊपर बिठाया तो नंद वंश के एक लोकल मंत्री हुआ करते थे जिनका नाम था राक्षस। राक्षस ने कहा कि देखो कौटिल्य, तुमने राजा को सत्ता के ऊपर तो बिठाया है, पर मैं इनको ज्यादा दिन टिकने नहीं दूंगा। You have established the king to the throne, but I will make sure कि I will not allow him to stay in power for longer period, है ना, मैं लंबे समय तक उसको टिकने नहीं दूंगा सर, ठीक है। तो ये मुद्रा राक्षस की कहानी आपको देखने को मिलेगी। वैसे ही आपको देखने को मिलती है देवी चंद्रगुप्तम। देवी चंद्रगुप्तम, ये देवी चंद्रगुप्तम की तो कहानी बहुत ही अद्भुत है। चंद्रगुप्त टू मूलतः से कैसे पावर के ऊपर आए उसकी कहानी यहाँ पे लिखी गई है। ओरिजिनली ऐसा माना जाता है कि चंद्रगुप्त टू जो है वो samudragupta के बाद इमीडिएट सक्सेसर के रूप में नहीं थे, और मगध की गद्दी के ऊपर चंद्रगुप्त टू के बड़े भाई रामगुप्त सत्ता के ऊपर आए हुए थे। सो इट इज सेड कि in the early era we will see कि Chandragupta two was not immediately the successor of Samudragupta, but then you will find कि कुछ ऐसी पॉलिटिकल घटनाएं बनी, इसका परिणाम आपको ये मिलता है कि चंद्रगुप्त टू को गद्दी के ऊपर बिठाया गया। He was established in the power and he took the throne sir, okay ना। उन्होंने अपने भाई को हटा के सत्ता हासिल की, उसकी पूरी कहानी आपको मिलती है देवी चंद्रगुप्तम के अंदर। तो I come back to this part, है ना, ये किताब के ऊपर मैं आऊंगा जब जैसे जैसे आगे चलेंगे सर, ठीक है। इसके सिवा आपको बुद्धिज्म और जैनिज्म की बहुत सारी किताबें देखने को मिलेगी जो गुप्ता डायनेस्टी के राजाओं के बारे में हमको इन्फॉर्मेशन देती हैं। So we, we come to know about good numbers of Buddhist and the Jain text that talks us about the uh, Gupta dynasty, and there are good numbers of Kalidas uh, author uh, who, who belong to the Chandragupta II court, and he will also be mentioning about uh, the activities of the Gupta dynasty, sir. ठीक है, uh, कालिदास नवरत्न में से एक थे सर, अगर आपको पता होगा थोड़ा बहुत तो। He was one of the Navratnas. Navratnas किसके थे? Navratnas of the Chandragupta two. तो कालिदास थे, वरामिहिर थे, शंकु हुआ करते थे सर, ओके ना। तो वी विल फाइंड कि कालिदास ने बहुत सारी किताबें लिखी है, जैसे मेघदूतम आपको मिल जाती है। मेघदूतम के साथ साथ अगर आप देखने की कोशिश करो तो we will come to know about Abhijnana Shakuntalam sir, है ना, रघुवंशम, है ना, समझे। तो बहुत सारी किताबें कालिदास के द्वारा लिखी गई है। कालिदास के द्वारा जो साहित्य लिखा गया है that is also an important source of history for us. इसके सिवा फाहियान, मैंने आपको बताया अभी क्लास शुरू करने से पहले ही कि Fahien actually came to the court of the Guptas, है ना, समझे। And he will be uh, a Chinese traveler who came uh, in in pursuit of Buddhism in India, ठीक है ना, कि एक चाइनीज व्यापारी ट्रैवलर था, बट ये बुद्धिज्म के पॉइंट ऑफ व्यू से रिसर्च करने आया था। And because he had come to India to research upon Buddhism, he will also be contributing to the development of the Literature development in the Gupta era sir, ठीक है। तो गुप्ता एरा के अंदर अगर मोटे मोटे तौर के ऊपर अगर आप लिटरेरी सोर्सेज के पॉइंट ऑफ व्यू से चीज़ों को देखने की कोशिश करेंगे तो we come to know about good number of literary sources available in the Gupta period sir, ठीक है ना, समझे। इसके सिवाय there are good number of numismatic sources also available in the Gupta period sir, ठीक है ना, समझे। जितने लिटरेरी सोर्सेज अवेलेबल है उतने ही न्यूमिस्मेटिक के सोर्सेज भी अवेलेबल मिलेंगे सर, ठीक है। अब what are the numismatic sources by the way और उनकी क्या खासियत है, तो थोड़ी इनकी बातें कर देते हैं, let us discuss. Okay, अब न्यूमिस्मेटिक्स बेसिकली कॉइन्स का प्रकार है सर। ओके, gupta period के अंदर मैंने आपको बताया कि जो राजे रजवाड़े थे उन्होंने कॉइन्स बहुत इश्यू किए थे। इनिशियली कुछ कुछ राजाओं के द्वारा गोल्ड कॉइन्स का यूज किया गया था। लेटर पीरियड के अंदर सिल्वर के कॉइन्स भी आपको मिल जाता है, कॉपर के कॉइन्स भी मिल जाता है, और कौड़ी जिसे हम लोग आज की तारीख में खेलते भी है उसका भी उपयोग आपको यहाँ से देखने को मिलेगा सर, ठीक है ना, समझे। So in the Gupta period the coins were issued by the Gupta kings contain the legends and the figures. The gold coin tell us the titles that the Gupta assumed, the Vedic rituals and the Vedic rituals that they followed sir, ठीक है ना, समझे। तो इनके कॉइन्स का स्टडी करने के बाद हमको बहुत सारी चीज़ें समझ में आती है। Actually numismatic is a very very big science, okay ना, समझे। वो विज्ञान के दृष्टिकोण से देखोगे तो न्यूमिस्मेटिक एक बहुत बड़ा विज्ञान का प्रकार है, क्योंकि the study of numismatics will give us so much of understanding and importance of the economic activities along with the political and social importance as well. अब गुप्ता के कुछ कुछ कॉइन्स में आपको कुमार देवी के फोटोग्राफ्स मिलते हैं, उसकी इमेजेस मिलती है। Kumar Devi was a queen of Chandragupta one and it is said कि uh, ऐसा कहता है कि uh, ये जो कुमार देवी हुआ करती थी, uh, कुमार देवी पहली क्वीन थी जिनका chandragupta वन के साथ इस प्रकार का फोटोज आ रहा था, इमेज आ रहा था कॉइन्स के ऊपर ही सर, ठीक है। सामान्य रूप से उस पीरियड की सोसाइटी ऐसे एक्सेप्ट नहीं कर पा रही थी कि how come a women and women ruler precisely can issue her own coins. पर कुमार देवी ने वो टाबू तोड़ दिया। कुमार देवी ने कहा कि मेरे मन को भाया है ना, मैं सिक्का सिक्का छाप के सबको पब्लिश करवाया सर, ठीक है, कि भाई मैं तो पब्लिश करवाऊंगी, मेरे हिसाब से तो कुछ ना चले सर, ठीक है। इनके द्वारा अलग अलग प्रकार के वैदिक रिचुअल्स किए गए थे, इन्होंने सिक्कों के जरिए बताने की कोशिश की है। अब जैसे कि अगर आप समझने की कोशिश करोगे तो आपको samudragupta करके एक राजा देखने को मिलेगा gupta period के अंदर। samudragupta की सिग्निफिकेंस ये है कि उसने अश्वमेध कॉइन्स इशू किए थे। अश्वमेध कॉइन्स की इंपॉर्टेंस क्या थी कि वो खुद अश्वमेध यज्ञ करवा रहा था। He himself was interested into conducting of Ashwamedha yajna and that is one of the reasons he was involved into doing the Ashwamedha, okay ना, समझे। तो वैदिक रिचुअल्स की कहानी आपको बहुत देखने को मिलेगी। किसके थ्रू मिलेगी सर, है ना, अश्वमेध यज्ञ के थ्रू आपको यहाँ से देखने को मिल जाती है। इनके द्वारा अलग अलग टाइटल्स दिए गए थे। जैसे ये कहते थे कि मैंने एक बार शेर का शिकार किया, तो ये लिखेंगे व्याघ्र पराक्रम सर, ठीक है ना, समझे। अपने टाइटल के ऊपर ही लिख देंगे कि मैंने शेर का शिकार किया, भाग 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 देखो शेर आया, शेर है ना, शेर की जुबानी देखो, शेर की कहानी, समझे कि नहीं समझे, है ना, गेटिंग माय पॉइंट, ओके। या ये अपने आप को टाइटल दिया करते थे कविराज सर, है ना, Kaviraj. Kaviraj was a title that was taken up by Samudragupta himself, okay ना, समझे। तो वो खुद ही बता रहा है कि देखो मैं तो ऑथर हूँ, मैं साहित्यकार हूँ, मैं कविताकार हूँ और मैं कविताओं का निर्माण भी करता हूँ सर, ठीक है ना, समझे। तो इन सब के द्वारा भी based on the conduction and based on the study of all this things we do see and we do come to know about the story line of the Gupta period. और इनसे भी हम लोग समझ सकते हैं कि इनके कॉइन्स का इंपॉर्टेंस क्या था। बाकी कॉइन्स के इंपॉर्टेंस में हमें ये देखना है कि कौन सा मेटल का उपयोग किया गया है, हमें ये देखना है कि इसमें कौन सा वेट यूज़ किया गया है, इसमें कितना वियर एंड टेयर हुआ है सर, ठीक है ना, समझे। हमें ये भी देखना है कि कौन से कौन से टाइटल्स यूज़ किए गए हैं, इसमें किसकी इमेजेस यूज़ की गई है सर, है ना, भगवान की मूर्तियां है या राजा के फोटोग्राफ्स का उपयोग किया गया है, तो उनसे भी हम लोग इनके ओवरऑल सोर्सेज के बारे में जज कर सकते हैं। तो we have got good sources of the Gupta period as well sir, ठीक है। वैसे ही अगर आप समझने की कोशिश करोगे तो आपको एपिग्राफिकल सोर्सेज भी मिलेंगे। ये एपिग्राफिकल सोर्सेज मूलतः से इंस्क्रिप्शन सेंट्रिक आपको मिलते हैं सर, है ना। ये इंस्क्रिप्शन सेंट्रिक सोर्सेज की इंपॉर्टेंस ये है कि जैसे ही आपको एक इंस्क्रिप्शन मिलता है जिसे हम लोग कहते हैं मेहरौली पिलर इंस्क्रिप्शन, जिसमें chandragupta लिखा गया है, ठीक है ना, समझे। अब ये chandragupta वन का है या टू का है उसको लेके अलग अलग ओपिनियन है। कुछ किताबें ये कहती है कि it talks about the achievements of Chandragupta one, कुछ लोग इसको मना करते हैं कि भाई ये पॉसिबल नहीं था क्योंकि chandragupta वन मेहरौली तक जा ही नहीं पाया होगा सर, ठीक है। मेहरौली का मतलब है कि आज का दिल्ली वाला प्रदेश सर, ठीक है ना, समझे। दिल्ली के अंदर कुतुब मीनार का प्रीमाइसिस आपने गए होंगे, कुतुब मीनार के प्रीमाइसिस के कॉम्प्लेक्स के अंदर ही आपको ये पिलर देखने को मिलेगा। So within the premises of Qutub Minar, Qutub Minar के कॉम्प्लेक्स प्रीमाइसिस के अंदर ही आपको ये पिलर देखने को मिलेगा। और ये पिलर मूलतः से we will see कि chandragupta वन या chandragupta टू को डेडिकेटेड आपको मिलता है, क्योंकि इसमें कहीं कहीं में इंस्क्रिप्शन में इनका मेंशन किया गया है सर, ठीक है ना, समझे। तो ये पिलर है, इसको गरुड़ स्तंभ कहते हैं। गरुड़ स्तंभ इसके लिए कहते हैं क्योंकि ये विष्णु जी को डेडिकेटेड है सर, ठीक है ना, समझे। तो if you go to Qutub Minar, है ना, कुतुब मीनार के प्रीमाइसिस के अंदर आपको देखने को मिलेगा सर, ठीक है ना, समझे। क्योंकि ये पहले तोमरों के अंडर में आया करता था और तोमरों को पराजित करके चौहान ने उसको डोमिनेट किया था और चौहान को हरा के फाइनली घोरी अपना गवर्नर को अपॉइंट करता है। ये वो कोई गवर्नर कोई और नहीं था बट कुतुबुद्दीन ऐबक था जिसने मेहरौली के अंदर अपना एस्टेब्लिशमेंट किया था सर, ठीक है। तो एक तो ये भी कहानी आपको यहाँ से देखने को मिलेगी, मेहरौली पिलर इंस्क्रिप्शन। ये इंस्क्रिप्शन के थ्रू इनकी पॉलिटिकल हिस्ट्री समझ में आती है। क्या समझ में आती है? पॉलिटिकल हिस्ट्री। अब ये आप पूछोगे कि सर गरुड़ स्तंभ कैसे था, तो पिलर का जब स्टडी किया गया तो पिलर के टॉप के ऊपर गरुड़ की आकृति हुआ करती थी पहले सर, ठीक है ना, समझो। So when the study of the pillar was done on the top of the pillar, We will come to know about the Garuda image, okay ना, समझे। और गरुड़ की बेसिकली uh, जो इमेज हमको मिलती है ये दर्शाती है कि यहाँ किस प्रकार का एक स्तंभ का निर्माण किया गया होगा सर, ठीक है ना। इसके सिवाय आपको इलाहाबाद का पिलर इंस्क्रिप्शन मिलेगा सर, है ना। Over and above we will come to know about Allahabad pillar inscription. अब ये क्या है भाई इलाहाबाद पिलर इंस्क्रिप्शन और इसकी क्या खासियत रही है सर, ठीक है। तो दो तीन पॉइंट्स के ऊपर हम लोग ध्यान रखेंगे सर, ठीक है ना, समझे। इलाहाबाद का जो पिलर इंस्क्रिप्शन है, ये पिलर इंस्क्रिप्शन मूलतः से इलाहाबाद के स्तंभ के रूप में पहचानते हैं। ये इलाहाबाद का जो स्तंभ है ये अशोक के द्वारा एस्टेब्लिश किया गया था सर, ठीक है ना, समझे। जो पिलर किसी और का है पर उसमें मैसेज किसी और ने लिखा है। मतलब आपके स्कूल कॉलेज के अंदर प्रोजेक्ट ऐसे हुआ करते होंगे कि काम कोई और करता था और आखिर में उसका नाम लिखना पड़ता था किसी और के द्वारा सर, ठीक है ना, समझे। ग्रुप में चार पांच लोग होंगे तो एक दो बंदों ने बेचारा रात भर मेहनत करके प्रोजेक्ट को कंप्लीट किया होगा और बाकी के एक दो छोकरा लोग आके अल्टीमेटली वो भी ग्रुप के अंदर नाम लिखवा के कहेंगे कि भाई हमने भी किया है इसमें। तो इसमें भी ये कहानी है इलाहाबाद पिलर में। ओरिजिनल पिलर किसका है? अशोक का पिलर है। किसका है? अशोक का पिलर सर, ठीक है ना, समझे। सो वी विल फाइंड कि this pillar is originally belong to Ashoka. Later on Samudragupta ने आके इसके ऊपर अपना इंस्क्रिप्शन करवाया सर, ठीक है ना। samudragupta गुप्ता डायनेस्टी का ही राजा था। मैंने आपको बताया कि जो इनिशियल गुप्ता रूलर्स आए थे इनमें वी विल सी कि सेकंड नंबर का जो किंग था वो samudragupta था सर, ठीक है ना। तो हम लोग अभी तो अभी तो सोर्सेज के ऊपर ही डिस्कस कर रहे हैं क्योंकि सोर्सेज बड़े वास्ट है इनके अंदर से सर, ठीक है ना, समझने के लिए। गुप्ताज में जितने सोर्सेज आपको वास्ट मिलेंगे उतने वास्ट किसी और पीरियड में नहीं मिलते हैं क्योंकि इसमें भर भर के चीजें मिल जाती है। अब देखो इलाहाबाद पिलर इंस्क्रिप्शन में कहानी क्या है। इसमें इलाहाबाद पिलर इंस्क्रिप्शन हरिसेन के द्वारा कंपोज किया गया है। अब आप पूछोगे कि मास्टर ये हरिसेन कौन है, तो याद रखना कि हरिसेन samudragupta का राजकवि हुआ करता था, कोर्ट पोएट हुआ करता था सर, ठीक है ना, समझे। हरिसेन ने samudragupta की पर्सनालिटी को करीबन 33 लाइंस में एक्सप्लेन किया है। ये संस्कृत में लिखी हुई लाइंस है, मूलतः से नगरी लिपि का उपयोग किया गया है सर, ठीक है। अब आप देखिए कि gupta period में दो चीज बदल गया अभी। इसके पहले के पीरियड में हमने आपको बताया था कि जो भी लिटरेचर है वो लिटरेचर की खासियत क्या थी। लिटरेचर की खासियत ये थी कि लिटरेचर के अंदर जो स्क्रिप्ट यूज होती थी वो स्क्रिप्ट मूलतः से ब्रह्मी स्क्रिप्ट थी सर, ठीक है ना, समझे। Brahmi was used across the country from north to south, okay. Gupta period तक आते आते नगरी स्क्रिप्ट का उपयोग हुआ है। ये नगरी को देवनगरी लिपि भी कहते हैं जो आज की तारीख में आपको मिलेगी सर, ठीक है ना। उस पीरियड में नगरी कहते थे, क्लासिकल संस्कृत के साथ जुड़ी हुई थी सर, ओके। आज जो हिंदी, गुजराती, संस्कृत, मराठी ये सब भाषाएं जो लिखी जाती है नॉर्थ इंडिया के अंदर प्रिसाइसली, वो भाषाओं के ऊपर आपको नगरी लिपि बहुत देखने को मिलेगी, नगरी या देवनगरी लिपि सर, ठीक है। तो ये जो नगरी या देवनगरी लिपि है वो इलाहाबाद प्रशस्ति के अंदर आपको मिलेगी। इसको दूसरे नाम से भी पहचानते हैं, it is also called as Prayag Prashasti. क्या कहते हैं? प्रयाग प्रशस्ति सर, है ना। मैं यहाँ पे लिख देता हूं सर, ठीक है ना, समझे। It is called as प्रयाग प्रशस्ति, ये प्रयाग इंस्क्रिप्शन क्यों कहते हैं? क्योंकि वी विल फाइंड कि इलाहाबाद का दूसरा नाम क्या था, ओरिजिनल नाम तो प्रयाग ही था सर, ओके। वो तो अकबर ने आके वहां पे प्रयाग के बाजू में एक और कस्बा और किला बनाया सलीम के लिए, सलीम मतलब अपना लड़का जहांगीर के लिए, और फिर वहां से उसका नाम फिर प्रयाग इलाहाबाद हो गया सर, ठीक है ना, समझे। तो वी विल फाइंड कि ये प्रयाग प्रशस्ति की इंपॉर्टेंस हमारे लिए बहुत है, क्योंकि इसमें हरिसेन ने लिखा है samudragupta की पर्सनालिटी और उसकी पॉलिटिकल कॉन्क्वेस्ट के बारे में भी लिखा गया है सर, ठीक है। सो वी विल फाइंड कि there are good number of epigraphical sources as well. इसके सिवाय गुप्तास के अंदर अगर आपको सोर्सेज में याद रखना है तो वो है कॉपर प्लेट इंस्क्रिप्शंस, ओके ना, समझे, कॉपर प्लेट इंस्क्रिप्शंस, ओके ना, समझे। अब आप पूछोगे कि सर ये क्या है सर, ठीक है, इसको ताम्रपत्र ही कहते हैं सर, ओके ना, समझे। But they are very important for us to understand their political history. जैसे भीतरी करके कॉपर प्लेट इंस्क्रिप्शन आपको मिलेगा, इंदौर का कॉपर प्लेट इंस्क्रिप्शन मिलेगा, gupta period के अंदर आपको ईरान के मंदिर के अंदर एक इंस्क्रिप्शन मिलता है जहां सती के एविडेंसेस आपको मिलेंगे सर, ठीक है। तो that sources are also important for us to comprehend the Gupta period, है ना। तो gupta period को कॉम्प्रिहेंड करने के लिए हमारे पास वो भी सोर्सेज अवेलेबल है सर। खैर, तो मोटे मोटे तौर के ऊपर आपको गुप्ता एरा के सोर्सेज के बारे में समझ में आया कि it's a vast plethora of sources available, बहुत सारे मात्रा के अंदर हमको सोर्सेस देखने को मिलेंगे। एंड वी विल फाइंड कि ये जितने भी सोर्सेज हमको यहाँ से मिले हैं, इन दोनों के आधारित based on the sources we will come to know about the origin of the Gupta period sir, ठीक है ना, समझे। तो first thing is clear to you guys, okay, there are good number of sources available. Sources के इर्द गिर्द में हम लोग बातें करते रहेंगे जैसे जैसे आगे चलेंगे, as and when we proceed further. जब भी कोई राजा की बात आएगी तो मैं पीछे कहीं ना कहीं वो राजा के सोर्स के बारे में आपको पीछे बैकग्राउंड में लेके जाने की कोशिश करूंगा कि ये राजा की क्या सिग्निफिकेंस की, फलाने राजा की क्या सिग्निफिकेंस थी, है ना, कि ओवरऑल उनकी क्या बैकग्राउंड रही है, वो भी हमारे लिए थोड़ी जानकारी लिए होना चाहिए सर, ठीक है। अब थोड़ा आगे चलते हैं और समझने की कोशिश करते हैं with reference to the origin of the Guptas, okay ना, समझे। अब देखिए कि वी विल सी कि गुप्ता की ओरिजिन के बारे में हमारे पास नॉलेज बड़ा लिमिटेड है सर, ठीक है ना, समझे। तो यहाँ पे भी यही लिखा गया है सर, ठीक है। The evidence of the origin and the antecedents, antecedents मतलब इनका भूतकाल क्या रहा है, of the Gupta dynasty is limited sir, getting my point, okay ना, समझे। लिमिटेड क्यों था? क्योंकि अभी मैंने थोड़ी देर पहले आपको बताने की कोशिश की कि गुप्ता के अंदर पहले दो राजा थे, श्रीगुप्त और घटोत्कच गुप्त, ये मगध पाटलिपुत्र वाले रीजन में रूल करते थे, पर इनके बारे में कोई बता नहीं था। There was no much development और there was not much knowledge aware about the Guptas कि भाई ये कौन थे और कहाँ से आए हैं सर, है ना, कौन है ये लोग, कहाँ से आए हैं, किसी को कुछ नहीं पता है सर, ठीक है ना, समझे। इनकी ओरिजिन को लेके भी कंट्रोवर्सी चलती रहती है, क्योंकि सामान्य रूप से ये देखा गया है कि इतिहास के अंदर जो राजा को इस तरह से प्रीच किया गया था कि क्षात्र कुल का होना चाहिए या क्षत्रिय होना चाहिए सर। ओके, गुप्तास ने वो मिथ तोड़ दिया था कि राजा क्षत्रिय ही होना चाहिए सर, ठीक है ना, समझे। तो इट इज सेड कि गुप्ता डायनेस्टी के जो राजा थे वो क्षात्र ओरिजिन के ना होते हुए भी पावर के ऊपर आए थे। तो चंद्रगुप्त वन ने करीबन 320 के अंदर अपने आप को एस्टेब्लिश किया पाटलिपुत्र वाले रीजन में, क्योंकि इनका ओरिजिन भी पाटलिपुत्र से ही था, इनका कैपिटल भी मगध के अंदर पाटलिपुत्र में ही था सर, ठीक है ना, समझे। तो मौर्यस के बाद फिर से पाटलिपुत्र का इंपॉर्टेंस कोई डायनेस्टी ने बढ़ाया था तो चंद्रगुप्त वन के समय पे बढ़ता है। और once again we will see कि Pataliputra became the epicentre of the political and economic activities of the country sir, है ना, कि फिर से वहां से बैठा है कोई राजा अल्टीमेटली अपने साम्राज्य को एक्सपांड करने की कोशिश करेगा और अपने सामने होने वाली जो बगावत है उसको दबाने की भी कोशिश करेगा सर, ठीक है ना, समझे। तो चंद्रगुप्त वन के लिए अलग अलग प्रकार की मत मतांतर है सर, ठीक है ना, समझे। अब देखिए कि इसको लेके क्या क्या प्रकार की आइडिया चलती है, उसके पीछे की कहानी देखने को मिलेगी। गुप्तास का ओरिजिन कुछ कुछ लोग कहते हैं कि ये वैश्य कुल के राजा हुआ करते थे सर, है ना। वैश्य कुल का मतलब ये है कि ये जो वर्ण प्रथा है, वर्ण प्रथा में आपको पता होगा कि चार वर्ण है कि ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य एंड शूद्रस, ओके। उसमें ये वैश्य वर्ण से हुआ करते थे सर, ठीक है ना, समझे। सो, इनके ओरिजिन को लेकर पहली तो ये ओपिनियन चलती है कि they belong to the Vaishyas, okay ना, समझिए, ये वैश्य डायनेस्टी के रूप में था। अब ऑब्वियस था कि अगर ये वैश्य कुल से बिलोंग करते हैं, if they have the origin of the Vaishyas, तो now the question will emerge कि राजा तो क्षत्रिय कुल का ज़्यादा लेजिटिमेसी मिलेगा तो क्या करेंगे सर, ठीक है। तो ज़्यादातर किताबों में लिखा गया है कि they have risen from the modest of the origins, okay. Modest का मतलब है कि they were not belonging to any kind of origins जहां इनके बाप दादा राजे रजवाड़े होंगे सर, ठीक है ना, समझे। चंद्रगुप्त वन के लिए एक बहुत बड़ा वी विल सी दैट एक चैलेंज हुआ करता था सर, ठीक है ना, गेटिंग पॉइंट, ओके। चैलेंज क्यों हुआ करता था? क्योंकि चंद्रगुप्त वन को अब अपने आप को प्रूव करवाना था कि भाई देखिए मैं यहाँ पे एक शासक के रूप में इनफैक्ट है ना एस्टेब्लिश कर सकता हूँ, और ऐसा ज़रूरी नहीं है कि मैं भले वैश्य हूँ, मैं वैश्य के रूप में भी इनफैक्ट अपने आप को एस्टेब्लिश करूंगा सर, ठीक है ना, गेटिंग पॉइंट, ओके। तो कहानी आपको ये देखने को मिलती है कि ये कहानी के अंदर we will come to know कि चंद्रगुप्त वन के लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज हुआ करता था सर, ठीक है ना, गेटिंग पॉइंट, ओके। और ये चैलेंज की कहानी आपको ये देखने को मिलेगी कि एक क्षत्रिय कुल में ना पैदा होने के कारण उनको लेजिटिमेसी गेम करनी थी शासक के रूप में सर, ठीक है। अब चंद्रगुप्त वन क्या करेंगे, what he will do sir, है ना। तो when he consolidated his power over Magadh, Chandragupta one ने जब पाटलिपुत्र में अपनी सत्ता हासिल की तो उनके लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज हुआ करता था कि अब मेरे को रिकॉग्नाइज कौन करेगा, who will recognise me sir, ठीक है। तो चंद्रगुप्त वन ने मूलतः से आप देखोगे तो अब यहां से अपनी गेम खेलनी शुरू की, और ये गेम थी मैट्रिमोनियल अलायंसेस के द्वारा सर, ठीक है। अब हमेशा याद रखिएगा कि भारत के अंदर शादी जो है वो व्यक्तियों के साथ साथ परिवारों को भी इन्वॉल्व करती है, ठीक है।
So once you marry to a individual, you also marry to the family of the individual as well. Bharat की कल्चर ऐसी रही है कि भाई तुम्हारी संस्कृति में तुम व्यक्ति के साथ तो शादी करोगे ही, पर व्यक्ति के साथ पूरे परिवार के साथ भी शादी करोगे। You will also get married to the whole family aspect of the same as well. अब ऐसा क्यों है, why is it so that sir? Okay, उसके पीछे का कारण अगर आप समझने की कोशिश करोगे, चंद्रगुप्त वन खुद तो वैश्य ओरिजिन के थे। अब he wanted to get the legitimacy as a ruler. वो चाहते थे कि भाई हमारी लेजिटिमेसी एक शासक के रूप में बनी रहे। अब शासक के रूप में अगर लेजिटिमेसी अगर आपको बरकरार रखनी है, बनानी भी है और आपको नहीं मिल रही है तो आप क्या करोगे सर? ओके, तो you started looking for a matrimonial alliance. बोले किससे करेंगे? बोले अगर मैं वैश्य कुल से बिलोंग करता हूँ, अगर मैं वैश्य कुल से बिलोंग करता हूँ, अगर मैं शादी कोई ऐसे व्यक्ति के साथ करूं जो नॉन वैश्य हो या क्षत्रिय कुल की हो, तो उससे ज्यादा मेरा लेजिटिमेसी बढ़ जाएगा सर। ओके, क्योंकि मेरी वाइफ की फैमिली का जो एड्रेस है वो मेरे साथ आ जाएगा। वही होता है ना सर, आप एस्पिरेंट हो, आपकी किसी के साथ आपकी कोई गर्लफ्रेंड है या बॉयफ्रेंड है सर, ठीक है। अब आपके जो पार्टनर है, girlfriend boyfriend, either of the one, उनमें से किसी एक का सिलेक्शन हो गया सर, है ना, यूपीएससी के अंदर। अब आपका ऑटोमेटिकली स्टेटस बढ़ जाएगा सोसाइटी के अंदर अगर आपने उनके साथ शादी की या वो शादी करने के लिए तैयार हो गए तो, कि भाई चलो कोई बात नहीं, तुम तो ठहरे परदेसी, साथ क्या निभाओगे सर, ठीक है। पर यहाँ साथ निभाने की बात हो जाती है। नाउ यू हैव डिसाइडेड कि भाई चलो कोई बात नहीं, I am ready to marry you out. अब आप एस्पायरेंट से स्ट्रगल करते करते आपका पार्टनर जो है वो सिविल सर्विसेज क्रैक करके चला गया, ऑटोमेटिकली आपका भी स्टेटस सोसाइटी के अंदर बढ़ेगा कि नहीं बढ़ेगा? कि हाँ भाई कतई कतई भाई क्या बात है सर, है ना, समझे, इनके इनके जो पार्टनर है, ये इनके वाइफ है या हस्बैंड है, वो खुद ब्यूरोक्रेट है सर, ठीक है। तो वही कहानी यहाँ पे भी देखने को मिलती है। चंद्रगुप्त वन की मैट्रिमोनियल अलायंसेस अगर आप समझने की कोशिश करिए तो वो देखने की कोशिश कर रहा है कि यार मैं वैश्य कुल का हूँ, मुझे लेजिटिमेसी चाहिए, मैं लेजिटिमेसी कैसे गेन करूंगा। तो then he started looking for matrimonial alliances, और ये मैट्रिमोनियल अलायंसेस उसने की लिच्छावियों के साथ। अब लिच्छावी एक ऐसा क्षत्रिय कुल अगर आपको देखने को मिलेगा जो बुद्धा के समय से एग्जिस्ट किया करते थे। वैशाली करके एक जगह है बिहार के अंदर, वहां से लिच्छावियों का पूरा परिवार और कुनबा बैठा हुआ करता था। There is to be a huge clan of the Licchavi sitting in Vaishali sir, okay ना, समझे। एंड यू कैन इमेजिन कि चंद्रगुप्त वन जब लिच्छावियों के साथ अपना मैट्रिमोनियल अलायंसेस करेंगे, उसका मतलब क्या होगा? What it will lead to? It will lead to a condition where he will get more legitimacy, he will get more recognition. आ भाई देखो भाई, इन्होंने तो लिच्छावियों के साथ शादी की है, वैशाली में राजा बैठा हुआ करते थे लिच्छावियों के। तो लिच्छावियों की एक क्वीन हुआ करती थी जिनका नाम था कुमार देवी। क्या नाम था? कुमार देवी सर, ठीक है। ये कुमार देवी के साथ चंद्रगुप्त ने वी विल सी की मैट्रिमोनियल अलायंस कर दिया सर, ठीक है ना। देखो स्मार्ट बॉय है ना, आजकल मीम चल रहा है ना कि यू आर वेरी चालाक ब्रो, यू आर वेरी वेरी चालाक, है ना, समझे। ये बड़े चालाक थे सर, ठीक है। इनको पता था कि अपनी लेजिटिमेसी को कैसे बरकरार रखना है। इनको ये भी पता था कि चालाकी करते हुए अगर आप व्यापार, मतलब एक, एक सहजता के दृष्टिकोण से साम्राज्य बनाने में अगर आपके पार्टनर आपको हेल्प कर रहे हैं तो उसमें गलत किस बात का सर, है ना, समझे। What's wrong, everything is fair in love and war. यहाँ तो सर्वाइवर का सवाल था, यहाँ एग्जिस्टेंस का सवाल था sir. By marrying her, uh, himself to Kumar Devi, she was a princess belonging to the Lichhavi dynasty, a Kshatriya clan. Overall Chandragupta one got the legitimacy. Legitimacy कैसे मिलती है? अरे भाई ये गुप्ता डायनेस्टी वाले जो लोग हैं ये खुद तो वैश्य हुआ करते थे, व्यापारी कुल से थे, बट इन्होंने ब्याह किया है भाई एकदम रूलर फैमिली के साथ। ओके, अपने से बड़ी फैमिलीज और अपने से बड़ी डायनेस्टी के अंदर अगर आप समझने की कोशिश करिए तो वो इनफैक्ट अगर आप उसको, अ, एक, अ, लेजिटिमेसी के रूप में अगर आप देखोगे तो ये उस पीरियड में इनके लिए बहुत फायदेकारक रहा गुप्तास के लिए सर। ओके, और इस तरह से Chandragupta one when he will be marrying with Kumar Devi, यहाँ से लिच्छवियों की साथ उसकी लेजिटिमेसी बढ़ती है। और ये पूरी की पूरी घटना एक बुक के अंदर बेसिकली मेंशन की गई है। ये बुक का नाम है कौमुदी महोत्सव। क्या नाम है? कौमुदी महोत्सव सर, है ना। ये संस्कृत की बुक है। In this book called as Kaumudi Mahotsav, an author called as Vajjika has mentioned about what had transpired and how Chandragupta I married to Kumar Devi, और पूरी की पूरी गेम पलट दी। अब ये बुक लिखी कब गई थी? ये बुक चंद्रगुप्त वन के समय पे नहीं लिखी गई है। This book was written in the seventh century, मतलब 600 के बाद वाली पीरियड में लिखी गई है। वज्जिका कोई और नहीं पर she was the queen. पहली बार आपको भारतीय इतिहास में या आपको बहुत one of the rarest cases में ऐसा मिलेगा कि एक क्वीन भारतीय इतिहास को कंपाइल करवा रही है। A queen herself is interested in the compilation and in the formation of the literature. Sanskrit के अंदर लिखी गई है। This book is written in the Sanskrit, okay ना समझे, ये संस्कृत में लिखी गई है सर, ठीक है, याद रखेगा इसका नाम सर। कौमुदी महोत्सव किसने लिखा है? वज्जिका के द्वारा। इसमें किसकी कहानी है? चंद्रगुप्त वन और कुमार देवी की। चंद्रगुप्त वन और कुमार देवी मूलतः से अगर आप देखोगे तो शादी में बनते हैं, और इसके बाद चंद्रगुप्त वन की वाह भाई वाह हो गई सर, सबने चर्चा कर दी, बोले भाई ये तो जमाई बन गए, बड़े कुल के जमाई बन गए सर, है ना, समझे। आप सामान्य व्यक्ति और आपकी शादी कोई बड़े कुनबे के साथ हो जाए, आईपीएस आईएएस फैमिली के साथ, तो क्या होगा सर, है ना, रूलिंग फैमिली के साथ, मिनिस्टर के फैमिली के साथ, है ना, कोई भी हो सकता है, it might be minister, bureaucrats, okay ना, समझे। तो अल्टीमेटली चर्चा तो होगी वही आपकी, आपकी लेजिटिमेसी भी बढ़ जाएगी सर, ओके। तो चंद्रगुप्त वन ने भी इसी तरह से गेम खेली सर, ओके ना, समझे। ये गेम या आप देखोगे मैट्रिमोनियल अलायंसेस की कहानी आपको मिलती है।
Chandragupta I was the third ruler of the Gupta dynasty who married a Lichhavi princess called as Kumar Devi. Lichhavi was an old established Gan Sangha and its territory lay between the Ganga and the Nepal Tarai, sir, है ना समझे। और इस तरह से we will find कि चंद्रगुप्त वन और लिच्छवियों के साथ जो उसने शादी की उससे उसकी लेजिटिमेसी बढ़ गई। उसने लेजिटिमेसी गेन करने से दो फायदे हुए सर। ओके, आप देखिए कि जब आप इतने बड़े कुनबे के जमाई बन जाते हो, इतने बड़े क्लैन के जमाई बन जाते हो, इतनी बड़ी रूलिंग डायनेस्टी के जमाई बन जाते हो, तो ऑब्वियस है कि आपकी समाज के अंदर वाहवाही बहुत होगी। बोले वाह भाई, है ना, राजा हो तो चंद्रगुप्त वन जैसा सर, ठीक है ना, समझे। दूसरी अगर आप समझने की कोशिश करिए तो हमें यह भी देखने को मिलता है कि आ, अब आपको पॉलिटिकल स्टेबिलिटी मिल जाती है, इकोनॉमिक सपोर्ट मिल जाता है, ओवरऑल कहीं पे युद्ध युद्ध होता है तो भी आपकी मदद करने वाले लोग आ जाएंगे सर, ठीक है। और इस तरह से we will find कि इसको टेरिटरीज भी गिफ्ट में मिलती है, क्योंकि शादी के अंदर जो गिफ्ट देने की प्रथा हुआ करती थी, या एक प्रकार की अगर आप देखने की कोशिश करिए तो मैरिजेस के समय पे जो एक्सचेंजेस हुआ करते थे, इसको टेरिटरीज मिलती है चंद्रगुप्त वन को sir. Chandragupta one was able to get good number of territories, and because he was able to get good number of territories in lieu of the marriages, he was able to make his empire strong. दूसरा, टेरिटरीज तो मिलती है, दूसरी कहानी आपको ये भी देखने को मिलेगी कि because आपने मैट्रिमोनियल अलायंसेस किया है तो राजा के जो दोस्त होंगे, मतलब लिच्छावियों के जो दोस्त होंगे, वो भी आपको रिस्पेक्टफुली ट्रीट करेंगे। बोले भाई ये तो लिच्छावियों के जमाई है, ये because they are the जमाई ऑफ the Lichchhavis, तो we should make sure कि लिच्छावियों को एक अच्छी खासी रिस्पेक्ट डिग्निफाइड वे के अंदर जमाई को भी देनी पड़ेगी, क्योंकि वो ऑब्वियस था कि वो डेकोरम मेंटेन करने की आवश्यकता है। तीसरा, इससे ये भी हुआ कि आपके ऊपर टेम्पररी कोई युद्ध होने वाला था वो भी नहीं हुआ। तो gupta empire को स्टेबिलिटी मिलती है by marrying off with the Lichchhavis. Chandragupta one was so smart, है ना, you are very चालाक ब्रो, है ना, समझे कि नहीं समझे। सो ही सो चालाक हो चालाक that he married off with the Lichchhavis and he he made sure that he will sign this uh, matrimonial alliance in a very effective way, sir, है ना। तो मैरिज के साथ साथ पॉलिटिकल, इकोनॉमिक और अपनी ज्योग्राफिकल इन्फ्लुएंस भी उसको बढ़ने की शुरुआत हो गई। और this is how gradually the Guptas were able to bring out a huge area sir, getting my point, okay ना, समझे। तो ये कहानी के अंदर हमको यहाँ से देखने को मिलता है कि गुप्ता डायनेस्टी के अंदर सबसे पहले हम लोग देखेंगे तो श्रीगुप्त की कहानी आपको मिलेगी। श्रीगुप्त के बाद घटोत्कच मिल जाते हैं। श्रीगुप्त और घटोत्कच को महाराजा कहते हैं। Chandragupta one, the son of Ghatotkacha, ruled from 339 to 319 to 335 CE and is considered to be one of the greatest kings of the Gupta Empire. Chandragupta I took the title of Maharaja Dhiraj and we will find कि एक ऐसा राजा था जिसने अपने आप को एस्टेब्लिश किया। ये एस्टेब्लिशमेंट के द्वारा we will find कि उसने अपने आप को बहुत ही स्ट्रॉन्ग किया था। इसके समय के कोई इंस्क्रिप्शन या कॉइन्स हमको नहीं मिलते हैं, पर इनको बड़ा लाभ हुआ सर, ठीक है। अब आप देखिए कि होगा क्या।
Chandragupta वन ने कुमार देवी के साथ शादी की। Because Chandragupta one married with Kumar Devi, it was but obvious for the Gupta dynasty to get the prominence and the recognition that they were needing out. Okay ना, समझे कि अब ये कहानी आगे चलती है। चलो सर खड़े खड़े थोड़ा पढ़ाते हैं सर। खैर अब देखिए कि क्या हुआ सर, है ना। तबीयत थोड़ी नादुरुस्त है, इसके लिए हाँ सर्दी जुकाम के कारण थोड़ा बैठ के पढ़ाना पड़ रहा है, थोड़ा शरीर थोड़ा साथ नहीं दे रहा है, but let's let's stand it out sir. Okay, अब देखिए कि क्या होगा sir. Chandragupta one will be marrying to Kumar Devi, इन दोनों की शादी हो गई सर। ओके, चंद्रगुप्त वन की और कुमार देवी की शादी होती है तो इन सब के परिणाम स्वरूप ये 319 से लेके 335 सी तक रूल करेंगे। हाँ, will be ruling in between the period from 319 to 335 C. अब इन बिटवीन इन दोनों के बीच में संतान भी जन्म होंगे। ऑब्वियस था कि मैरिड लाइफ थी, they were actually living the married life as well. तो इनको एक बेटा प्राप्त हुआ और इन बेटे का नाम था samudragupta सर, ठीक है ना, समझे। सो वी विल फाइंड कि चंद्रगुप्त वन के समय पे तो कुछ ज्यादा डेवलपमेंट हमको नहीं मिलता है, पर samudragupta तक आते आते गुप्ता डायनेस्टी अब अपने पीक के ऊपर जा रहेगी सर। पीक के ऊपर जाने का मतलब है कि ये वो कार्यकाल था जहां गुप्तास के अंदर एक नए दौर की शुरुआत हो गई सर, ठीक है। And somewhere from 335 CE onward से samudragupta पावर के ऊपर आया, और ये जब पावर के ऊपर आएगा तो लिच्छावियों को बहुत ही खुशी हासिल हुई और लिच्छावियों को लग रहा था कि भाई देखो हमारा पुत्र पावर के ऊपर आया है, मेरा पुत्र, मेरा पुत्र, मेरा पुत्र होता है ना सर, ठीक है। आप यूपीएससी में सिलेक्ट हो जाओगे तो अचानक से आपके बहुत सारे रिश्तेदार आ जाएंगे sir. Okay, so once you get selected into UPSC there is every possibility you will get a good number of रिश्तेदार्स, है ना। आपको लिस्ट के अंदर बहुत सारे लोग मिल जाएंगे, ऐसे लोग जिसने आपको आपकी तरफ देखा भी ना हो, ऐसे लोग जिसने आपकी तरफ इनफैक्ट है ना ऐसा ज़्यादा भी टेंट ना किया हो, but now they will start calling you out and they will you have this fan boy movement towards you कि अरे भाई साहब क्या बंदा है सर, है ना, समझे। तो वही कहानी यहाँ पे भी मिलती है, the same old story you will find over here as well sir, ठीक है। लिच्छवियों की कहानी यह है कि बिकॉज samudragupta राजा बन के आया चंद्रगुप्त वन और कुमार देवी का, तो लिच्छावी इसको अपना संतान मानते थे। इन्होंने इसको टाइटल दिया लिच्छावी दुहत्रा। दुहत्रा का मतलब होता है नाती। नाना की तरफ से या अपनी लड़की के जो लड़का होता है उसको नाना जी नाती कहते हैं। नाना कहते हैं ना हम लोग मामा के फादर को, या मम्मी के जो मेन फादर होंगे सर वो आपके नाना होंगे sir. Okay, and here we will find कि ये जो लिच्छावी की कहानी है, लिच्छावी samudragupta को कहते हैं कि ये तो हमारा दोहत्र है, ये तो हमारा नाती है, ये तो हमारा पोता है, इसने वो कार्य करके दिखाया है जो हम कभी एक्सपेक्ट नहीं कर सकते थे सर, ठीक है ना, समझे। तो यू कैन इमेजिन कि how smart the Gupta dynasty was, Gupta dynasty कितनी स्मार्ट हुआ करती थी कि इनके द्वारा ये samudragupta को लिच्छवी दुहत्र का टाइटल दिया गया और इससे samudragupta की लेजिटिमेसी और बढ़ जाती है कि देखो मेरे मामा कौन है, who is my mama you know that, है ना, समझे, who is my Nana you know that, है ना। कभी कभी किसी का ननिहाल बहुत ही स्ट्रांग होता है तो we will come to know कि ननिहाल की ज़्यादा वैल्यू होती है सर, ओके। और samudragupta का ननिहाल बड़ा ही स्ट्रांग था पहले से ही, बचपन से ही, क्योंकि वो लिच्छवी डायनेस्टी वहाँ से रूल कर रही है। तो इस तरह से we will come to know कि लिच्छवियों की कहानी आगे चलती है और लिच्छवीज उसको ज़्यादा वैल्यू भी करते हैं सर, ठीक है ना, गेटिंग पॉइंट, ओके। तो वी विल फाइंड कि chandragupta वन के समय पे फाउंडेशन होना शुरू हुआ। फाउंडेशन का मतलब ये है कि when we see the oral story, हम लोग ये कह सकते हैं कि उसने कुमार देवी के साथ शादी करके सर, है ना, समझे, उसने फाउंडेशन को लेआउट किया है सर, ठीक है ना, समझे। एंड ये फाउंडेशन के रूप में गुप्ता डायनेस्टी को उसने स्ट्रॉन्ग किया था। मैट्रिमोनियल अलायंसेस के थ्रू वी विल सी कि उसने अपनी पॉलिटिकल स्टेबिलिटी और इकोनॉमी और ज्योग्राफिकल एरियाज को भी एक्सपांड करने का काम किया सर, ठीक है। कारण ये था कि लिच्छवियों ने उसको गिफ्ट में भी काफ़ी सारे areas because of the marriage हुई थी, तो सामान्य रूप से शादी में जो एक्सचेंजेस दिए जाते हैं उसके थ्रू इसको भी मिले हुए थे सर, ठीक है ना, समझे। ये chandragupta वन और कुमार देवी का ही लड़का था samudragupta, who came to power in 335 and he became one of the biggest empire builders of the Gupta period sir. Empire builders का मतलब यह है कि भाई इसके पीरियड के समय पे गुप्ता डायनेस्टी अपने क्लाइमेक्स के ऊपर चली गई। इसको काफी सारे ऑथर्स ने नेपोलियन के रूप में कंसीडर किया गया। अब ये तो बहुत बड़ी विडंबना है भारतीय इतिहास की कि विदेशी ऑथर्स इसको नेपोलियन के रूप में पहचानते हैं, वेरएस नेपोलियन एटीन सेंचुरी में इंडिया, इंडिया मतलब यूरोप में प्रोमिनेंस के ऊपर आया था 1790 के बाद एंड नाइन, एटीन हंड्रेड के बाद, मतलब नाइनटीन सेंचुरी की शुरुआत में। वेरएस samudragupta फोर्थ सेंचुरी के बाद पावर के ऊपर आ चुका था, फोर्थ सेंचुरी के मिड में 340 के आसपास का पीरियड जब था तब samudragupta had already assume the throne in the Gupta period sir, ठीक है। वो तब तक पावर में आ चुके हैं, सत्ता में भी आ चुके हैं। तो यू कैन इमेजिन कि who is more relevant, is it Samudragupta should be called as the Napoleon of India और is it Napoleon who should be called the Samudragupta of Europe, है ना। आप कभी सोचिए इस पॉइंट के हिसाब से कि एक व्यक्ति ऐसा है जो एटीन सेंचुरी में एग्जिस्ट करता है, एटीन्थ और नाइनटीन सेंचुरी में, और दूसरा व्यक्ति ऐसा है जो मोटे-मोटे तौर के ऊपर अगर आप समझने की कोशिश करिए तो एग्जिस्ट कर रहा है फोर्थ सेंचुरी के अंदर, है ना। samudragupta तो फोर्थ सेंचुरी में एग्जिस्ट कर रहे थे 350-40 के दौर में सर, ओके। तो who should be given the status, किसको स्टेटस बड़ा मिलना चाहिए?
तो ऑब्वियस था कि नेपोलियन ने बेंचमार्क सेट किए थे कि समुद्रगुप्त ने बेंचमार्क सेट किए थे। समुद्रगुप्त ने बेंचमार्क सेट किए थे क्योंकि उसने जिस तरह का साम्राज्य विस्तरण किया और जिस तरह की लड़ाइयाँ की और अपने आप को कंसोलिडेट किए, इसके लिए उसको याद रखा जाता है कि भाई इनकी पॉलिसीज के लिए तो दाद दे देंगे सर, है ना, समझे। तो समुद्रगुप्त को लिच्छावियों ने लिच्छावी दोहित्र का टाइटल दिया। क्या टाइटल दिया? लिच्छावी दोहित्र का सर, ठीक है ना, समझे। ये सब टाइटल्स याद रखिएगा सर, है ना, समझे। ये आपको पूछा जा सकता है कि भाई किसको लिच्छावी दोहित्र का टाइटल दिया गया था सर, ठीक है। और समुद्रगुप्त की पॉलिटिकल हिस्ट्री जो है वो हरिसेन ने कंपाइल की थी सर, है ना। तो हरिसेन के द्वारा बेसिकली जो प्रयाग प्रशस्ति है या इलाहाबाद पिलर इंस्क्रिप्शन अशोक का जो था, उसके अंदर उन्होंने समुद्रगुप्त की गुणगान गाया है। वहां उन्होंने 33 लाइन समुद्रगुप्त के बारे में लिखी है और इन 33 लाइनों के अंदर out of this 33 lines Samudragupta की गुणगान गाई गई है कि समुद्रगुप्त कैसे राजा थे, है ना, कि वो यूं करते थे तो बिजली कड़क जाती थी, यूं करते थे तारे गिर जाते थे सर, ठीक है। तो अलग अलग कहानी आपको मिल जाएगी, आपको एक आइडिया रहना चाहिए कि what has been mentioned about the Samudragupta as well sir, ठीक है ना, समझे। तो वी विल फाइंड कि जब हम लोग गुप्तास के बारे में देखते हैं तो समुद्रगुप्त की कहानी हमको क्लियर हो जानी चाहिए कि कैसे डेवलपमेंट हुआ है सर, ठीक है ना, समझे। तो आगे चलते हैं समुद्रगुप्त की कहानी, एंड वी विल फाइंड कि समुद्रगुप्त के बारे में ऐसा कहते हैं कि समुद्रगुप्त को अपॉइंट किया गया था चंद्रगुप्त वन के द्वारा, जो 335 में उसको सत्ता में लेके आते हैं। समुद्रगुप्त की जो पूरी की पूरी कहानी है, ये कहानी आपको अशोक पिलर के अंदर देखने को मिलेगी जो इलाहाबाद में आया है सर, है ना। ये ओरिजिनली आया हुआ है इलाहाबाद के अंदर। ये पिलर बनाया था अशोक ने, इसी को ही दूसरे नाम से पहचानते हैं। अभी मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया, जिसे हम लोग कहते हैं प्रयाग प्रशस्ति के रूप में, जहां समुद्रगुप्त का साम्राज्य कितना एक्सपांड हुआ था, how far the Samudragupta expansion had taken place, उसकी पूरी की पूरी हिस्ट्री और पॉलिटिकल कंसोलिडेशन की बातें लिखी गई हैं। So the expansion of Samudragupta in different parts of the country has been highlighted in the Prayag Prashasti. और इसमें हमको ये पता चलता है कि समुद्रगुप्त ने कितने कितने राजाओं को डिफीट किया, कौन से कौन से विस्तारों के अंदर वो जीते थे, उन सब की कहानी आपको यहाँ से देखने को मिलेगी सर, ठीक है ना, समझे। और इस बेसिस के रूप में हम लोग बेसिकली समझते हैं कि ये जो नक्शा बन के आया है, ये जो मैप आपको देखने को मिलता है, ये मैप का इनिशियल पार्ट जो था वो समुद्रगुप्त ने ही कंप्लीट किया था। ये मैप का जो मुख्य या इनिशियल फाउंडेशन एम्पायर बिल्डिंग का जो था वो समुद्रगुप्त के द्वारा ही कंक्लूड हुआ था। अब समुद्रगुप्त का एम्पायर कितना बड़ा था, how Samudragupta was able to expand it out in different parts of the country, उसके लिए वी विल फाइंड कि हरिसेन ने इसकी कहानी लिखी है। और हरिसेन ने 33 लाइंस के अंदर ये जो संस्कृत की इंस्क्रिप्शन लिखी है, इसमें samudragupta की सत्ता एवं शक्ति को उन्होंने भर भर के काबिलियत के ऊपर लाने की कोशिश की है कि कितना एबल माइंडेड राजा था हमारा। हरिसेन लिखते हैं कि samudragupta ने भारत के अलग-अलग विस्तारों के ऊपर आक्रमण किए और इन सब के लिए अलग-अलग प्रकार की बहुत ही व्यावहारिक, इनफैक्ट अगर आप देखोगे तो पॉलिसी भी अपनाई। जैसे कि वी विल सी कि आज के दिल्ली और वेस्टर्न यूपी के कुछ-कुछ रीजन्स के राजा जो थे उनके ऊपर आक्रमण करके उनके ऊपर अपना एस्टेब्लिशमेंट किया। उसी तौर के ऊपर आज की गंगा नदी के किनारे आए हुए बहुत सारे किंगडम्स थे, उनके ऊपर भी अपना एस्टेब्लिशमेंट किया। Over a period of time हमको ये भी देखने को मिलता है कि वो साउथ और ईस्ट की तरफ भी गए, जहां पे उन्होंने अपना एस्टेब्लिशमेंट किया। हरिसेन का ये मानना है कि samudragupta ने अपना जो कॉन्क्वेस्ट किया था वो फेजेस के ऊपर करने की कोशिश की थी। samudragupta को ये पता था कि अगर भारत के ऊपर अपना झंडा गाड़ना है तो कभी भी डायरेक्ट पॉलिटिकल कॉन्क्वेस्ट करने की कोशिश मत करो। और इसके लिए samudragupta ने दो प्रकार की नीतियां अपनाई। जहां जहां पॉसिबल है वहां डायरेक्ट कॉन्क्वेस्ट किया, जहां जहां पॉसिबल नहीं था वहां samudragupta ने इनडायरेक्ट कॉन्क्वेस्ट करने की कोशिश की। अब आप मुझे पूछोगे कि मास्टर ये इनडायरेक्ट और डायरेक्ट कॉन्क्वेस्ट कैसे होता है? How does the direct and the indirect conquest will take place? How will we differentiate between the same? हम कैसे उनके बीच में डिफरेंशिएट कर पाएंगे? इसकी क्या खासियत रहती है सर? ठीक है, तो खासियत के दृष्टिकोण से अगर आप देखो तो because the Guptas were ruling in the region called as Pataliputra, Samudragupta knew that the areas around Pataliputra has to be secured first of all, and we need to make sure कि यहाँ कोई भी अगर छोटा बड़ा जो भी राजा है उसको मैं लपेटे में ले लूं और उसको मैं अपना गुलाम बना दूं या उसके साम्राज्य का मर्जर कर दूं within the Gupta empire. Samudragupta feared one thing, उनको एक चीज का सबसे बड़ा डर था, और डर इस बात का ही था कि अगर भविष्य के अंदर even if in future something goes wrong, who will be responsible for the safety and security of Pataliputra? Obvious था कि पाटलिपुत्र की सेफ्टी सिक्योरिटी बहुत जरूरी है। तो उन्होंने ये ध्यान रखा है कि नॉर्थ इंडिया का जो इमीडिएट कैंपेन है और खास करके गैंगेटिक प्लेन्स का, ये गैंगेटिक प्लेन्स के कैंपेन के ऊपर samudragupta सीधे सीधे तौर के ऊपर अपना डोमिनेशन एस्टेब्लिश करेंगे। और वहां पे उन्होंने ये ध्यान रखा है कि लोकल डायनेस्टीज को और लोकल किंग्स को पूरी तरह से अपरूट करते हुए उनके साम्राज्य का एनेक्सेशन कर दिया जाए, मर्जर कर दिया जाए with in the Gupta empire. सुन लीजिए मेरी बात, आपको भी ये चिंता होती है कि नहीं होती है कि भाई मेरे घर के आजू बाजू में कोई साम्राज्य बना के जाएगा तो कैसे चलेगा? आप खुद भी इंपीरियल पावर के रूप में आपको मिलते हैं अपने आप को सर, ठीक है ना। तो when you see yourself as an imperial power, you will also fear and you will also think that I will not allow anyone else to make their house near my house, है ना। साम्राज्यवादी ताकतों के अंदर samudragupta भी यही कह रहे हैं कि हम कैसे चलाएं इसको, how come we can allow this कि भाई हमारे आजू बाजू में कोई ऐसा रजवाड़ा निकल के आए जो डोमिनेटिंग पोजीशंस के ऊपर एस्टेब्लिश करे अपने आप को, मैं तो ना चलाऊँ सर। ओके, samudragupta ने भी यही किया। हरिसेन ने लिखा है कि नॉर्थ इंडिया के करीबन नौ से अधिक राज्यों को, या we will find कि western half of the Ganges plains के ऊपर इनको अपरूट कर दिया गया। चार नॉर्थ इंडिया के राजा को पूरी तरह से कॉन्कर्ड कर दिया गया दिल्ली और वेस्टर्न यूपी के अंदर से सर, ठीक है। इसी तौर के ऊपर उन्होंने ये भी ध्यान रखा कि भारत के अंदर जो फॉरेस्ट रीजन्स है, खास करके सेंट्रल इंडिया और डेक्कन के, वहां के राजाओं को बोला गया कि तुम आज के बाद samudragupta का दबदबा नहीं मानोगे तो तुम्हारी भी सर्विस हो जाएगी sir. So all the forest areas and the forest kings belonging to this areas, okay ना समझे, इन सबको samudragupta ने धमकाया और हड़काने के बाद क्या बताया कि भाई अगर तुमने मेरा कहा नहीं माना तो तुम्हारी सर्विस हो जाएंगी। यहाँ के लोकल राजा samudragupta के पास पहुंचे, कहा कि राजा जो भी पैसा वैसा संपत्ति चाहिए सब ले लो, अटैक मत करना हमारे ऊपर, हम तुमको जो भी ट्रिब्यूट विब्यूट तुम मांगते हो वो सब देने के लिए तैयार हैं। We are ready to give you any kind of financial resources based support, but please make sure कि you do not attack on us. आप हमारे ऊपर आक्रमण करना, हमारी बची कुची साख जो है वो भी चली जाएगी सर। ओके, राजाओं के बीच में samudragupta का फफड़ाहट कितना था आप सोच सकते हो कि what was the kind of the kings that they were fearing from Samudragupta कि यार ये तो क्या हो रहा है सर, ठीक है। तो ये खासियत के रूप में आपको यहाँ से देखने को मिलेगा कि that the forest kings that the living in the central India and the Deccan, they were asked to pay a tribute. Samudragupta का ध्यान उसके बाद दक्षिण भारत की तरफ गया। samudragupta ने देखा कि भाई चलो मैं नॉर्थ इंडिया जीत लिया है, मैंने साउथ इंडिया डेक्कन की तरफ अपना एस्टेब्लिशमेंट किया है, what about the regions of South India sir, है ना, दक्षिण भारत के ऊपर क्या होगा। अब दक्षिण भारत की बात आएगी तो बात ये यहाँ तक भी चलेगी कि दक्षिण भारत के ऊपर अटैक करने के लिए क्या samudragupta के पास पर्याप्त सेना थी?
क्या दक्षिण भारत के ऊपर अटैक करने के बाद samudragupta अगर वहां जीत भी जाता है तो क्या उसको कंसोलिडेट कर पाएगा? क्योंकि वो तो खुद पाटलिपुत्र से रूल करता था। And because he was ruling from Pataliputra, he also knew that that the regions of the Deccan and the below the region Deccan, sir, okay ना, इन सब रीजन्स के ऊपर सीधा सीधा दबदबा एस्टेब्लिश करना थोड़ा मुश्किल है। बट अगर samudragupta ये कहता वहां के स्थानिक राजाओं को कि ए छोकरा, मैं यहाँ पाटलिपुत्र का मगध का साम्राज्य का राजा बोल रहा हूँ, कल से तुमको मुझे पैसा देना पड़ेगा, तो दक्षिण भारत के जो छोकरा राजा लोग हैं वो शायद मना कर देते। दे वुड हैव सेड, अरे भाई ऐसे बहुत सारे गुप्ता डायनेस्टी के राजा आके चले गए, तुम किस खेत की मूली हो। तो samudragupta ने गेम की। samudragupta को पता था कि he will not be able to consolidate the regions of South India, precisely the regions beyond the south of Narmada, क्योंकि वो एक ज्योग्राफिकल बैरियर आ जाता है नॉर्थ साउथ डिवाइड के ऊपर, विंध्यास और नर्मदास के नीचे। तो सामान्य रूप से कोई भी राजा था, इवन अशोक भी था, तो अशोक ने कलिंग को छोड़ के दक्खन की तरफ ज्यादा अपनी नींव नहीं डाली थी। उसको भी ये पता था कि भाई लॉन्ग टाइम के अंदर यहाँ पे सर्वाइव करना बहुत मुश्किल है। जब हम लोग samudragupta की कहानी भी देखते हैं, when we try to see the story of Samudragupta, तो हमें यही देखने को मिलता है कि even in southern part of the country, दक्षिण भारत के अंदर samudragupta को जीतना बहुत ही मुश्किल था उसके लिए। samudragupta क्या प्लान करता है कि वो वहां पे एक मिलिट्री कैंपेन लॉन्च करेगा। उसने उनके सामने, साउथ के स्टेट्स के सामने डिसाइड ये किया कि I launch a military campaign. ये कैंपेन तो लॉन्च करता है samudragupta, पर ये कैंपेन का इंटेंशन ये नहीं था कि मैं इनको जाके एनेक्स कर दूं। Annexation was never the objective of Samudragupta. उसका कैंपेन चलाने का इंटेंशन ये था कि मैं वहां से खाली और खाली उनको डिफीट करके वहां से अगर मेरी फाइनेंशियल हेल्प ले पाऊंगा और उनको अगर मैं अपना अलाई बना के छोड़ दूंगा तो मेरा ऑब्जेक्टिव फुलफिल हो जाएगा। कभी-कभी कुछ युद्ध जीतने के लिए तो इनफैक्ट लड़े ही जाते हैं, नो डाउट, बट युद्ध का ऑब्जेक्टिव वो नहीं होता है कि उसमें परमानेंटली कॉन्क्वेस्ट होए। आप दुश्मन को हरा के अपना साथी बना सकते हो। You can make your adversaries your friend after humiliating and defeat them in a battle, and you can lifelong enjoy their commitment towards you. एक किताब है द लॉज ऑफ पावर। ये लॉज ऑफ पावर के अंदर ये सिद्धांत को बहुत ही बड़ी मात्रा में समझाया गया है। चीन, जिसे चाइना आज की तारीख में कहते हैं, वहां पे आज से 2000 साल पहले somewhere in the second century और फर्स्ट सेंचुरी के आसपास की घटनाएं हैं कि जो लोकल डायनेस्टी हुआ करती थी उनके सामने एक सबसे बड़ी चैलेंज ये थी कि राजा को अपने ही मंत्री और संतरी उठला देते थे।
और एट टाइम्स उसके सामने कॉन्स्पिरसी होती थी, उसके मिलिट्री मैन्स उसके सामने उसको टॉपल करने की कोशिश करते हैं और बहुत कॉन्स्पिरसी में दो दो तीन तीन चार चार महीने के बाद राजा की मृत्यु हो जाती है और नया राजा आता। नए राजा को भी यही फफड़ाहट में जीना पड़ता कि आज नहीं तो कल बेटा अपनी भी विकेट जाएगी। इन सब परिस्थितियों में चीन में एक राजा है, उन्होंने ये ध्यान रखा कि इसका रिपीटेशन ना हो। रिपीटेशन कैसे हो? तो उन्होंने जितने भी उसके सामने विद्रोह करने वाले लोग थे उनको सत्ता से बेदखल कर दिया। पहले तो उनको भी बेदखल किया गया, neither by we can say power but by giving them lucrative incentives. और उनकी ज़्यादातर लोगों की पोल खोल कर दी गई कि हमें पता है कि तुम क्या करना रहे हो, राजा तुमको माफ़ करता है पर दूसरी बार ये मत करना। खैर ये तो अंदर की कोर्ट में था, बाहर की तरफ से जो राजा उनके ऊपर आक्रमण कर रहे थे उनके साथ इन्होंने लड़ाइयाँ की चीन के राजाओं ने, लोकल डायनेस्टीज। और लोकल राजा को डिफीट करने के बाद चीन का राजा उनको कहता है कि देखो भाई तुम अब डिफीटेड हो चुके हो, जो बीत गई सो बात गई, हम तुम्हारे साथ संवाद करना चाहते हैं, हम चाहते हैं कि हम दोनों साथी मिलकर सत्ता के ऊपर बने रहे, मैं तुम्हें रिकॉग्नाइज करूंगा, तुम मेरे सामने बगावत मत करवाना, उसका ध्यान रखना। अब लोकल राजा खुश हो गया कि भाई देखो मैं तो युद्ध करने चला था, मैं तो राजा की गाड़ी पलटाने चला था, और ये एक राजा है जो मेरे को फिर से अभी भी रिकॉग्नाइज करने के लिए तैयार है, तो मुझे क्या दिक्कत होगी सर। और इस तरह से अपने ही दुश्मनों को अपना साथी बना दिया। लंबे समय तक चीन के अंदर जो पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी थी वो इंस्टेबिलिटी पूरी तरह से ख़त्म हो गई। और फाइनली वी विल फाइंड कि जो ओल्ड एम्पायर हुआ करते थे मंचू के और उसके ऊपर वाले एम्पायर्स, वहाँ से वी विल फाइंड कि चाइना के अंदर एक स्टेबिलिटी का दौर आपको मिले। वही कहानी samudragupta भी यहाँ पे दोहराने की कोशिश कर रहा था। samudragupta चाहता तो दक्षिण भारत के राज्यों को अपना गुलाम बना सकता था, उनके राजाओं को बेदखल करके वो साम्राज्य पूरा का पूरा गुप्ता के अंदर मर्ज कर सकता था। पर samudragupta को ये चीज बहुत पहले से पता थी कि पाटलिपुत्र से दक्षिण भारत को कंट्रोल करना इम्पॉसिबल होगा। It will be impossible for him to control Pataliputra from South India from Pataliputra. अगर दक्षिण भारत को जीतना है तो प्रैक्टिकली हमें उसके ऊपर एक लिबरल पॉलिसी को अपनाना पड़ेगा। लिबरल पॉलिसी ये कहती है कि हो सके उनको अपना साथी बनाओ, अपना दोस्त बना दो, उनके सामने लड़ाई और युद्ध के अंदर अपनी एनर्जी, अपने रिसोर्सेज को वेस्ट मत करो। और वही कार्य samudragupta ने किया। The same thing was done by Samudragupta. और इस तरह से we will come to know कि samudragupta नीचे तो गया, आज के कांचीपुरम तक जाता है। Kanchipuram is in Tamil Nadu sir, okay.
वो वहां तक जाने की कोशिश करेगा। वहां के राजाओं को कहा कि तुम मुझे होमेज दो, तुम मुझे पैसा दो, तुम मुझे ट्रिब्यूट दो, you accept me as the sole ruler of North India and I will make sure कि I will never interfere in your states, provided I get the legitimacy from you guys and I will legitimate you in return, sir. Okay. तुम मुझे ठीक करो, तुम मुझे लेजिटिमेट करो, मैं तुम्हें भी लेजिटिमेट कर दूंगा। तुम मुझे यहाँ पे सत्ता दोगे दक्षिण भारत के अंदर तो मैं तुम्हारे ऊपर कभी आक्रमण नहीं करूंगा, तुम भी चुप, मैं भी चुप सर। तो इस तरह से samudragupta के कहानी में हमको ये देखने को मिलता है कि उसने दक्षिण भारत के ऊपर भी अपना कैंपेन किया। तो हरिसेन ने बताया है कि कुछ-कुछ एरियाज में samudragupta ने डायरेक्ट कैंपेन करने की कोशिश की, कुछ-कुछ एरियाज में samudragupta ने इनडायरेक्ट कैंपेन करने की कोशिश की। खास करके जंगल के फॉरेस्ट के विस्तार, वहां के राजाओं को ट्राइबल किंग्स हुआ करते थे, उनके साथ भी इनडायरेक्ट कॉन्क्वेस्ट किया। साउथ इंडिया के साथ भी इनडायरेक्ट कॉन्क्वेस्ट किया। नॉर्थ इंडिया जिसे आर्यवर्त के रूप में पहचानते थे, it was called as Aryavart in those days, वहां के राजाओं को पूरी तरह से सप्रेस कर दिया और कहा कि ये तो मेरा ही होगा, this belongs to me and I belong to this land, I will not allow any single local ruler to rule over this area. अगर वो रहेगा तो मैं क्या करूंगा? If the regions of Aryavart are remaining independent then what will I do as a king, है ना, मैं तो इंपीरियल एम्पायर बिल्डर हूं सर, ठीक है। तो samudragupta ने अपनी पॉलिसीज में अलग-अलग प्रकार के रास्ते अपनाए। ये रास्तों के अंदर मैंने आपको बताने की कोशिश की कि कहीं-कहीं पे डायरेक्ट कॉन्क्वेस्ट, कहीं-कहीं पे इनडायरेक्ट कॉन्क्वेस्ट करने की कोशिश की जाती है। हरिसेन आगे लिखते हैं कि samudragupta को भारत के ईस्टर्न एरियाज में भी जाना था। हरिसेन ये भी लिखते हैं कि samudragupta चाहते थे कि वो भारत के वेस्टर्न एरियाज में भी जाए, भारत के नॉर्थ वेस्ट एरियाज में भी जाए और भारत के ईस्टर्न एरियाज में भी जाए सर, ठीक है। इन बेसिस के रूप में वी विल फाइंड कि नॉर्थ इंडिया का जिस तरह से एनेक्सेशन हुआ था, क्या वो एनेक्सेशन ईस्टर्न एरियाज में पॉसिबल है? आज के आसाम में, आज के बंगाल के ऊपर वाले विस्तारों में आप देखिए कि ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी से पहले नॉर्थ ईस्ट के ऊपर पॉलिटिकल और मिलिट्री कंसोलिडेशन करने का हिम्मत अगर आप समझने की कोशिश करिए तो we will come to know कि बहुत ही रेयर केस के अंदर आपको मिलेंगे सर, ठीक है ना, गेटिंग पॉइंट। ओके, सो कहानी आपको ये मिल जाती है, we will see that all this cases की जब हम लोग बात करेंगे, हम जब भी इनफैक्ट इनको समझते भी है तो हमें ये देखने को मिलता है कि in the north India, in the northern parts, okay ना, समझे, ये नॉर्थ इंडिया के अंदर precisely we will come to know कि samudragupta का जो एम्पायर बिल्डिंग की जो कहानी है वो अलग तरह से चलती है सर, ठीक है ना, गेटिंग पॉइंट। ओके, उसको पता है कि ईस्टर्न पार्ट, वेस्टर्न पार्ट और नॉर्थ वेस्ट पार्ट जो है उसके अंदर की कहानी अलग तरह से करनी है। He was quite sure about this part. उसको ये पता था कि इसको कैसे डील करवाना है सर। ओके, उसने यहाँ अलग पॉलिसी अपनाई, यहाँ अलग पॉलिसी अपनाई, यहाँ अलग अपनाई, यहाँ अपनाई, यहाँ अलग पॉलिसी अपनाई सर, ठीक है। In the eastern part of the empire, खास करके आसाम वाले रीजन के अंदर samudragupta ने अलग पॉलिसी अपनाई। In the north west part of the empire उसने अलग पॉलिसी अपनाई। In the western, that is the region of Rajasthan, Samudragupta अलग पॉलिसी अपनाता। यहाँ पे भी वो इनडायरेक्ट एनेक्सेशन करने की और इनडायरेक्ट कंट्रोल करने की कोशिश करेगा सर, ठीक है। एंड वी विल फाइंड कि samudragupta जिस तरह से आगे पहुंचा, इसके कारण आसाम और बंगाल के राजा जो खास करके ईस्टर्न इंडिया में थे, उन्होंने भी samudragupta को कहा कि भाई देखो, हम तो ट्रिब्यूट देने के लिए तैयार है, हमें कोई दिक्कत नहीं है। पंजाब तक के राजा samudragupta को कह रहे हैं कि देखिए हम आपके लिए ट्रिब्यूट देने के लिए तैयार है, हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। आज के नॉर्थ वेस्ट इंडिया के अंदर यूदेहा से लेके मालवा से लेके अर्जुनिया जैसे स्टेट्स आपको राजस्थान के अंदर मिलेंगे। इन्होंने भी samudragupta को कहा कि देखो माई बाप, हमसे गलती हो गई, हम आपसे जो भी आपकी हेजिमनी है, जो भी आपकी जो पावर है, वो एक्सेप्ट करने के लिए तैयार है सर, ठीक है। इतनी बड़ी कहानी थी कि samudragupta का जब पर्चा भारत के अलग-अलग विस्तारों में एस्टेब्लिश हुआ, in the west, north west, in the in the region of Bengal and Assam, Bharat के आजू-बाजू के राज्यों के रजवाड़े भी फफड़ाहट में। जैसे श्रीलंका का एक राजा हुआ करता था जिसका नाम था महामेघ वर्मन। महामेघ वर्मन को पता चला कि samudragupta ने दक्षिण भारत को जीत लिया है, samudragupta ने उत्तर भारत को तो एनेक्स करके रखा है, उसने ईस्टर्न इंडिया, वेस्टर्न और नॉर्थ वेस्ट के अंदर अपना एस्टेब्लिशमेंट किया है। तो उसको डर लग गया। और डर किस बात से लग गया? उसको ये लग रहा था कि इन सब चीजों के कारण देयर इज एवरी पॉसिबिलिटी कि samudragupta कल उठ के बोट लेके श्रीलंका की तरफ ना आ जाए sir. We will come to know कि ये जो महामेघ वर्मन है, ये महामेघ वर्मन ने अल्टीमेटली samudragupta के साथ डिप्लोमेटिक अलायंस अपना एस्टेब्लिशमेंट की। और ये डिप्लोमेटिक अलायंस का परिणाम आपको ये मिलता है कि महामेघ वर्मन के साथ samudragupta डिस्कशंस करता है, कहता है कि देखो आप तो बहुत ही ज्ञानी राजा हो, आप तो बहुत ही सत्पुरुष हो, आप तो लोगों का बड़ा ध्यान रखते हो, आपने इतना बड़ा साम्राज्य बनाया है, हम बौद्ध लोगों के लिए भी कुछ करके दो। तो samudragupta पूछता है कि मुद्दे की बात के ऊपर आओ कि चाहते क्या हो सर? ओके, बोले और कुछ नहीं चाहते हैं कि नालंदा या बोध गया उस पीरियड में था, नालंदा तो खैर बन के आ रहा था अभी, तो बोध गया के अंदर हम चाहते हैं कि एक मठ की स्थापना की जाए ये मठ के लिए हमारे जो भी लोग आएंगे श्रीलंका से पढ़ाई करने के लिए, उनके लिए एक boarding facility cum hostel facility create हो तो लाभ होगा लोगों का, स्थानिक लोगों का सर। तो इन सब के कारण samudragupta की इसके साथ जो संवाद हुई, ये संवाद का परिणाम आपको ये मिलता है कि महादेव वर्मन ने samudragupta के साथ अपनी डिप्लोमेटिक अलायंस एस्टेब्लिशमेंट की और फिर उसके बाद samudragupta को श्रीलंका के राजा के द्वारा एक टाइटल दिया गया और कहा गया कि आप बहुत ही कंपैशनेट हो सर, और because आप कंपैशनेट हो तो हम आपको अनुकंपन का टाइटल देते हैं। क्या टाइटल देते हैं? अनुकंपन। अनुकंपन का मतलब है कि you are very compassionate towards the people and the needs that we have raised towards you. हमने आपके ऊपर जो नीड्स रेज की है, आपने जो इस तरह से हमारी जो डिमांड है वो फुलफिल की है, उसके कारण हम आपके बड़े शुक्रगुजार हैं। तो ये सब चीजें samudragupta की पॉलिटिकल अलायंसेस के कारण आई थी सर। ओके, दैवपुत्र शहनशाही, शकास और श्रीलंका तक के राजा भी samudragupta को मान रहे थे। दैवपुत्र शहनशाही कोई और नहीं थे पर कुषाण डायनेस्टी के राजा थे जो नॉर्थ वेस्ट इंडिया में उस टाइम पे रूल कर रहे थे। शकास में आपको देखने को मिलता है कि कुछ कुछ शक डायनेस्टी के रूलर्स गुजरात तक आ गए थे, जिन्हें वेस्टर्न क्षत्रप्स के रूप में पहचानते थे, और इन्होंने भी samudragupta की एक हेजेमनी को स्वीकारा था। यहाँ दैवपुत्र जो टाइटल है वो कुषाण के साथ जुड़ा हुआ है, वो कनिष्क के साथ जुड़ा हुआ था दैवपुत्र। यहाँ वेस्टर्न इंडिया के अंदर अर्जुनियाज, मालवाज, यौदेहास, ये छोटे छोटे गणसंघ हुआ करते थे जिनको samudragupta ने ऑलमोस्ट खत्म कर दिया सर। ओके, और श्रीलंका का राजा उसको मनुपंकवन का टाइटल दे रहा है, ये दर्शाता है कि samudragupta का दबदबा ऑलमोस्ट पूरे भारत तक फैल गया था। कहीं कहीं पे वो डायरेक्ट कंट्रोल कर रहा था, कहीं कहीं पे इनडायरेक्ट कंट्रोल कर रहा था। ऑलमोस्ट पूरा भारत जीतने के बावजूद भी samudragupta को एक जो मैं कहूंगा कि ड्रॉबैक रहा वो था कि वो गुजरात पूरी तरह से नहीं जीत पाया था। गुजरात जीतने का जो कामकाज है वो samudragupta के बाद चंद्रगुप्त टू करेगा, जिसको हम लोग पढ़ते हैं अभी पांच मिनट के बाद। बट मैं आपको बता रहा हूं कि samudragupta का जो एम्पायर बिल्डिंग इतने शॉर्ट फ्रेम में रहा है, इतने कम टाइम फ्रेम के अंदर, ये दर्शाता है कि samudragupta कितना पावरफुल शासक के रूप में आपको यहां से मिलेगा सर। ठीक है, how powerful Samudragupta was in that reign as well sir. ठीक है ना, समझे? तो हमें एक क्लियरिटी होनी चाहिए with reference to what was happening and we need to understand कि किस तरह से samudragupta की इनफैक्ट है ना पॉलिसी रही है। ये पॉलिसी के अंदर हमको यही देखने को मिलेगा कि samudragupta ने एक पॉलिसी अपनाई है जिसे कहते हैं कि one shoe size does not fits for all.
कुछ एरिया के राजाओं से उसने मॉनेटरी ट्रिब्यूट लिया, कुछ एरिया को उसने एनेक्स कर दिया। अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको एनेक्सेशन का नक्शा भी बताया सर, ओके ना, समझे। उसने डायरेक्ट कंट्रोल गेंजिस वैली के ऊपर एस्टेब्लिश किया, पर गुजरात में आए शक डायनेस्टी के रीजन्स के ऊपर अभी भी samudragupta को एक बहुत बड़ा ड्रॉबैक रहा कि यार मैं जीत नहीं पाया, I was not able to win that out sir, है ना, मुझे जीतना था पर मैं नहीं जीत पा रहा हूँ। राजस्थान के अंदर रहने वाले वी विल फाइंड कि छोटे-छोटे राजा थे, उन्होंने ट्रिब्यूट भेजते रहे, पर पंजाब के राजा ने उसको ट्रिब्यूट भेजना बंद कर दिया। samudragupta की सबसे बड़ी जो अचीवमेंट वही थी कि he was able to win over the regions of North India directly. और आज का जो गंगा यमुना वाला जो दोआब वाला प्लेन है, ये प्लेन के ऊपर जिस तरह से उसने अपना एस्टेब्लिशमेंट किया था, ये एस्टेब्लिशमेंट दर्शाता है कि samudragupta कितना पावरफुल शासक के रूप में निकल के आया है सर, ठीक है। How powerful ruler he was and how magnanimous his political establishment was at that time sir, ठीक है ना, वो कितनी शक्तिशाली मात्रा में उभर के आया था सर, ठीक है। पंजाब का कुछ विस्तार छोड़ दो, गुजरात का कुछ विस्तार छोड़ दो, दक्षिण भारत के राजाओं के ऊपर उसकी सीधी पकड़ नहीं थी पर इनडायरेक्ट पकड़ थी। श्रीलंका तक राजा उसको ट्रिब्यूट भेज रहे थे और उसको टाइटल दे रहे थे अनुकंपन का कि भाई आप इतने कंपैशनेट हो, आपने हमारी इतनी मदद की है, आपने हमको चैरिटी दी है, क्योंकि समुद्र samudragupta ने श्रीलंका के राजा को नालंदा के अंदर एक विहार बनाने के लिए परमिशन दी थी। Vihar is kind of a Buddhist math where the Buddhist monks used to stay back. Okay, Buddhist monk थे जो साधु संत हुआ करते थे, वो रुका करते थे वहाँ पर। और कहानी ये है कि ये जो बुद्धिस्ट मॉन्क वहाँ पर रुकते थे, उनके कार्यकाल से या उनके हिसाब से अगर आप देखोगे तो samudragupta ने उनको लैंड गिफ्ट दी थी। Samudragupta had gifted some kind of land, और पांच विलेजेस की रेवेन्यू दी थी उसके मेंटेनेंस के लिए, कंस्ट्रक्शन के लिए। तो इन सब के कारण samudragupta की बहुत ही वैल्यू की जाती है by the Sri Lankan king, okay ना, समझे। तो कहानी आपको ये मिलती है कि ऑलमोस्ट पूरा भारत उसने जीता था डायरेक्टली और indirectly. And we will find कि इन सब परिस्थितियों के कारण he was able to bring out the regions of north west India, and we will see कि इन सब के कारण samudragupta को एक बेसिस के रूप में हिस्टोरियंस ने कहा है कि ये कोई और नहीं था, but he was called as the Napoleon of India. देख रहे हो सर, ठीक है ना, अभी मैंने आपको बताया, ये किसी और ने नहीं कहा है, पर एक हिस्टोरियन है V A Smith, Vincent Arthur Smith, वी ए स्मिथ ने samudragupta को द नेपोलियन ऑफ इंडिया के रूप में टाइटल दिया है। खैर ये बात अलग है कि ये हंड्रेड परसेंट सही है कि गलत है, इट्स ऑलवेज डिबेटेबल। ये टॉपिक बड़ा डिबेटेबल है कि क्या samudragupta को नेपोलियन ऑफ इंडिया मानना कितनी हद तक सही रहेगा सर, ठीक है ना, समझे, how far it will be prominent and it important for us to consider him as the Napoleon sir, ठीक है। तो ये मूलतः से इलाहाबाद पिलर है, इसको प्रयाग प्रशस्ति भी कहते हैं। ये प्रयाग प्रशस्ति इसके लिए क्योंकि मैंने आपको पहले भी कहा था कि ये अशोक के समय की पिलर आपको मिलेगी और इसके ऊपर we will come to know कि अशोक का खुद का इंस्क्रिप्शन है। ये अशोकन इंस्क्रिप्शन के साथ साथ अशोक की क्वीन है, ये क्वीन का इंस्क्रिप्शन भी आपको यहां से देखने को मिलेगा। दूसरा samudragupta और हरिसेन की आपको जोड़ी देखने को मिलेगी इंस्क्रिप्शन में, और तीसरा जहांगीर का इंस्क्रिप्शन भी हमको यहां से देखने को मिलता है। तो वी विल फाइंड कि three inscriptions are located in a single pillar. Allahabad pillar की याद रखेगा कि इसमें एक नहीं दो नहीं तीन तीन राजाओं के मैसेजेस हैं, एक नहीं दो नहीं तीन तीन राजाओं के। ये ओरिजिनली कौशाम्बी नाम की जगह के ऊपर हुआ करता था। Kaushambi is a place near Prayag only. उसको लेटर ऑन शिफ्ट करके प्रयाग में डाल दिया गया, इलाहाबाद में डाल दिया गया सर, ठीक है ना, समझे। तो over a period of time it was shifted to Prayag और असेंबली सर, ओके। तो ये भी हमारे लिए एक सवाल बन सकता है, वी शुड नो दैट कि ये जो प्रयाग प्रशस्ति इसकी क्या सिग्निफिकेंस है and how the Prayag Prashasti plays a important role play in understanding the history sir, ठीक है ना, गेटिंग ऑन पॉइंट, ओके। तो वी विल सी कि samudragupta की कहानी आपको ये मिलेगी करीबन 335 से लेके 400 या 375 तक रूल करता है Samudragupta. And we will see that from 335 to 375 he will be ruling for almost 40 years. इसमें श्रीलंका के राजा महामेघ वर्मन की कहानी देखने को मिलती है जो samudragupta को प्रेजेंट्स बनाते हैं, क्योंकि samudragupta ने गया के अंदर एक बौद्ध मोनेस्ट्री बनाने की परमिशन दी थी सर, ठीक है। एंड वी विल फाइंड कि samudragupta ने 40 साल में बहुत बड़ा साम्राज्य बनाया। ही वॉज दी वन जिसने अश्वमेघ यज्ञ भी करवाए हैं। ये अश्वमेघ यज्ञ तो आप छोड़ दीजिए, अश्वमेघ यज्ञ उसने करवाया है, उसने कॉइन्स भी इश्यू किए हैं। He has issued specific coins for the Ashwamedha Yagya कि भाई देखिए इस प्रकार के सिक्के भी होते हैं सर, ठीक है ना, गेटिंग ऑन पॉइंट, ओके। इसके कोर्ट में ही हरिसेन जैसे स्कॉलर्स आपको देखने को मिलेंगे जिन्होंने संस्कृत लिटरेचर का डेवलपमेंट किया। samudragupta खुद भी वैष्णविज्म को फॉलो करता था, but he was quite tolerant. Tolerant इसके लिए था क्योंकि उसने बोधियों को भी मदद की, he had helped the Buddhist to establish a monastery at Gaya, हाँ ना, वरना तो वो खुद अगर बुद्धिस्ट हो, वैष्णवाइट होता तो बुद्धिस्ट को क्यों अलाउ करता था, ठीक है ना। As a lover of poetry and music he was given the title of Kaviraj sir, okay ना, समझे। एंड वी विल फाइंड कि इसके समय पे आपको काफ़ी सारे म्यूजिक के आ, क्या कह सकते हैं कि इंस्ट्रूमेंट मिलेंगे, खास करके वीणा बजाता हुआ। तो इसके कॉइन्स मिले हैं, ये कॉइन्स के ऊपर वीणा प्ले कर रहा है। वीणा आपको पता होगा म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है सर, ठीक है। Veena is a musical instrument that is being played, okay ना, समझे। तो samudragupta के समय के हमको वीणा बजाते हुए इंस्ट्रूमेंट्स मिले हैं, और ये जो वीणा बजाते हुए इंस्ट्रूमेंट्स मिले हैं ये भी दर्शाता है कि हाउ इंटरेस्टेड ही वॉज, है ना। तो he was a kind of a very multi dynamic personality sir, okay. अगर व्यक्तिगत रूप में अगर samudragupta को देखोगे तो आपको पता चलेगा कि बहुत मल्टी डायनामिक पर्सनालिटी था, और 335 से लेके 375 तक रूल करता है। इसने इस पीरियड में जिस तरह से साम्राज्य बनाया है, ये साम्राज्य को देख के ही काफ़ी लोगों ने कहा है कि भाई ये तो नेपोलियन है सर, ठीक है। खैर मैं samudragupta के इस कोनोटेशंस के साथ पर्सनली सहमत नहीं हूँ, क्योंकि नेपोलियन और samudragupta को कंपेयर करना मतलब ये हो गया कि भाई दोनों का टाइम फ्रेम अलग है, दोनों का स्पेस अलग है, एक यूरोप में है, एक इंडिया में है, एक एंशिएंट इंडिया में है, एक मॉडर्न यूरोप में है। नेपोलियन जब फ्रांस के ऊपर सत्ता के ऊपर आया तो आधुनिक हथियारों से लैस उसने सेना क्रिएट की थी। He had fought against the British as well. Samudragupta जिस पीरियड के अंदर अपना डोमिनेशन एस्टेब्लिश कर रहे थे, तब तो इस पीरियड में ना ही उतने रिसोर्सेज थे, ना ही उतनी संपत्ति थी, ना ही उतने वी विल फाइंड की मॉडर्न वेपन्स थे। उसके बावजूद भी इतना बड़ा एम्पायर कार्व आउट करना एक बहुत बड़ा ह्यूमंगस अचीवमेंट से कोई चीज़ कम नहीं थी। Nevertheless it was never less than a big achievement as well sir, ठीक है। तो all this things actually highlights the case where Samudragupta policy can not be denied and we can definitely say that कि भाई samudragupta की जो नीति है वो बहुत ही इंटरेस्टिंग रही, आपको यहाँ से मिलेगी सर। खैर गेटिंग फॉरवर्ड, ओके। तो ये पूरी स्टोरी है। samudragupta आपको वीणा बजाते हुए दिखेंगे सर, है ना। यू विल फाइंड कि Samudragupta is playing veena, is a very famous photograph. ये कॉइन्स आपको मिल जाते हैं, गोल्ड कॉइन्स का प्रकार मिलता है। इनफैक्ट samudragupta ने बहुत सारे कॉइन्स बनाए हैं सर, है ना। ये कॉइन्स में वीणा प्ले करता हुआ आपको कॉइन्स देखने को मिलेगा। इसमें मैंने आपको बताया कि अश्वमेघ यज्ञ के कॉइन्स मिलते हैं। अश्वमेघ यज्ञ क्योंकि जहाँ हॉर्स सेक्रीफाइस होता है वो घोड़ा चलाता है उसके लिए सर, ठीक है। इसके कॉइन्स में ही आपको चंद्रगुप्त वन प्लस कुमार देवी दोनों के कॉइन्स मिलते हैं। ये कॉइन्स दर्शाता है कि उसने अपने मदर फादर को इंक्लूड किया है, क्योंकि his father was Chandragupta one and इस we will see mother was Kumar Devi, और इन दोनों को ज्वाइंट करके इसने कॉइन्स बनाए हैं, ठीक है। तो ये भी एक इसकी खासियत आपको यहाँ से देखने को मिलेगी। ये नगरी स्क्रिप्ट है, ये संस्कृत भाषा के अंदर यूज हो रही है। samudragupta के कॉइन्स जो है वो मूलतः से इंडो ग्रीक और कुषाण कॉइन से काफ़ी इन्फ्लुएंस है सर, ठीक है ना, समझे। इन्फ्लुएंस होने का मतलब ये है कि उनसे काफ़ी सारी चीज़ें उसने सीखी थी और उनसे थोड़ा एक नए लेवल में बनाने की कोशिश की गई सर। खैर, तो ये samudragupta की कहानी आपको यहाँ से देखने को मिलेगी। इसके अंदर से हम लोग को बहुत सारी चीज़ें मिल जाती है फ्रॉम द हिस्ट्री और one of the greatest empire building मिलेगा सर। ओके, अब samudragupta के बाद आखिर के मोस्ट इंपॉर्टेंट गुप्ता डायनेस्टी के राजा के ऊपर चले जाते हैं। हमारे पास अभी भी थोड़ा टाइम है, 20-25 मिनट, थोड़ा डिस्कशन करते हैं चंद्रगुप्त टू का सर, ठीक है। Chandragupta two came to power in 375 and he ruled up till 415, मतलब ऑलमोस्ट आप देखोगे तो इन्होंने भी 40 साल रूल किया है, इन्होंने भी 40 साल किया है। चंद्रगुप्त वन ने करीबन 15 साल रूल किया है, क्योंकि 320 से 315 तक चंद्रगुप्त वन थे, 320 से 315 तक, आ, उसके बाद नहीं 335 तक सर, ओके, 320 से लेके 335 तक चंद्रगुप्त वन थे, 335 टू 375 samudragupta थे, 375 से लेके 415 चंद्रगुप्त टू पावर के ऊपर आएंगे। अब थोड़ी इनकी बात करते हैं कि what has been the story of Chandragupta two and how the Chandragupta two eventually came to power और कहानी किस तरह से चलती है सर, ठीक है ना, गेटिंग पॉइंट। ओके, अब आप समझने की कोशिश करिए कि चंद्रगुप्त टू का कार्यकाल बहुत ही खतरनाक कार्यकाल रहा है गुप्तास को लेके। अब ऐसा तो क्यों था, why I am saying that the period of Chandragupta two was quite dicey with respect to the Guptas, उसके पीछे की दो कहानी आपको मिलेगी। पहली कहानी, चंद्रगुप्त टू जब पावर के ऊपर आया तो वो था पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी, क्योंकि samudragupta ने जिस 40 साल में जो कार्य किया था उसको लेके ऑलमोस्ट पूरे भारत में हंगामा हो गया था। और जैसा कि आपको देखने को मिलता है कि एक मजबूत राजा की मृत्यु होती है तो उसके बाद जो छोटे कमजोर राजा है उनको एक मौका मिलता है कि वो मौके पे चौका मार दे। At times we will find कि whenever a strong king passes away, where strong kings get defeated, we will find the weaker kings will try to take the advantage of that, है ना, कमजोर राजा उसका लाभ उठाएंगे। samudragupta के मृत्यु के बाद तात्कालिक रूप में चंद्रगुप्त टू पावर के ऊपर आने वाले थे ही नहीं। After the death of Samudragupta, सुनिए मेरी बात, it was said that Chandragupta two was never thought to become to power, sir, ठीक है ना। अब ऐसा क्यों था sir? Okay, so it is said कि after Samudragupta we will see कि इनके दो बेटे थे, एक थे रामगुप्त और रामगुप्त के बाद दूसरे थे चंद्रगुप्त टू।
जो अपने दादा के टाइटल के ऊपर से ही इनका टाइटल दिया गया था, ठीक है ना। Ramagupta was the person who was actually the successor of Samudragupta. Problem ये हुआ कि रामगुप्त जब सत्ता के ऊपर आए तो गुजरात की तरफ से शक डायनेस्टी के राजाओं ने पाटलिपुत्र के ऊपर आक्रमण किया। सुनिए मेरी बात, samudragupta के मृत्यु के तात्कालिक बाद, immediately after the death of Samudragupta, that arise the situation that his elder son Ramagupta will come to power. And when Ramagupta will come to power, this was also a period where we will see the Gujarat, which was not captured by Samudragupta, took the opportunity. और गुजरात में शक डायनेस्टी जो वेस्टर्न क्षत्रप्स की एक ब्रांच हुआ करती थी, वेस्टर्न क्षत्रप कौन थे मैंने आपको फॉरेन इन्वेजन्स के समय पे पढ़ाया था पोस्ट मॉडर्न इंडिया में, उन्होंने लाभ उठा के पाटलिपुत्र के ऊपर आक्रमण कर दिया। उन्होंने लाभ उठा के पाटलिपुत्र के ऊपर आक्रमण कर दिया। अब ये जो घटना बनी है पाटलिपुत्र के ऊपर शकों के आक्रमण की, इन सब घटनाओं का परिणाम तो ऑब्वियस था, हंगामा होगा ही सर, ठीक है ना, समझे। तो वी विल फाइंड कि जब शकाज ने आक्रमण किया गुजरात की तरफ से और पाटलिपुत्र के ऊपर आक्रमण किया तो रामगुप्त भाग गए। रामगुप्त की बीवी हुआ करती थी ध्रुव देवी, और ऐसा कहते हैं कि ध्रुव देवी को शक डायनेस्टी के राजा ने एक ऑफर दिया कि हम पाटलिपुत्र को छोड़ देंगे अगर आप रामगुप्त की जो क्वीन है वो हमें वापस गिफ्ट के रूप में दे दो, we are ready to go away from Pataliputra. मतलब आन बान और शान का सवाल हो गया था, नाक का सवाल हो गया था सर गुप्ताओं का। रामगुप्त बड़े कमजोर थे, तो जब सत्ता के ऊपर आए तब शकों का आक्रमण हुआ, वही शक जिसको samudragupta भी डिफीट नहीं कर पाया था गुजरात वाले रीजन में। और ये सब चीजें देख रहा था रामगुप्त का younger brother Chandragupta two. Chandragupta two was in the court, he was present about what is happening between Ramagupta and the Shakas. And Ramagupta की वाइफ जो थी, क्वीन हुआ करती थी ध्रुव देवी, उसको बचाने की जगह ये रामगुप्त उनके साथ बैठे हुए थे और ट्रीटी कर रहे थे कि भाई चलो तुम पाटलिपुत्र खाली कैसे करोगे। तो इन सबको देख के चंद्रगुप्त टू को हो गया अत्ता माजी सटकली। क्या हो गया? अत्ता माजी सटकली। बोले ये क्या चल रहा है बे, यहाँ मेरे बड़े भाई है, मेरी भाभी को इन्होंने किडनैप करके रखा है शकाज ने, ऊपर से वी विल फाइंड कि ये एक ऐसी क्वीन है जिनको हम लोग बहुत रिस्पेक्टफुली देखते हैं और मेरा भाई इतना नामोशी भरा कार्य कर रहे हैं, तो ये उनके हस्बैंड कहलाने के लायक ही नहीं है। Is not actually credible person to claim himself as the husband and the ruler of the Guptas. Okay, तो चंद्रगुप्त टू ने कर दी बगावत। क्या कर दिया? बगावत। कहा कि भाई तुम मैं बाकी सब चला दूंगा पर ये ना चलाओ सर, ठीक है। I can tolerate any other thing but I can not tolerate this things. एक तो हमारा साम्राज्य में विदेशी राजा आके बैठा हुआ है, राजा हमारा लोकल कुछ कर नहीं रहा है, ऊपर से अपनी बीवी का इनफैक्ट यहाँ देखोगे तो वो चैलेंज कर रहा है कि बोले लेके जाऊंगा, तो यहाँ क्या भजिया तलने के लिए बिठाया है हमको। चंद्रगुप्त टू ने रिबेलियन कर दिया और ये रिबेलियन का परिणाम ही हमको ये देखने को मिलता है कि उन्होंने शकास को डिफीट किया पाटलिपुत्र से, अपनी क्वीन को बचाया ध्रुव देवी और अपने भाई रामगुप्त को सत्ता से हटा के वो खुद राजा के रूप में बैठ गए सर, ठीक है ना, समझे। So this is how Chandragupta two came to power. इस तरह से चंद्रगुप्त टू सत्ता के ऊपर आए। कहने की बात मेरी ये थी कि आप जो पूछ रहे थे ना कि भाई चंद्रगुप्त टू की कहानी किस तरह से है और वो कैसे पावर के ऊपर आए और कहानी वी विल सी कि किस तरह से चलेगी सर, गेटिंग पॉइंट। ओके, तो कहानी आपको ये देखने को मिलती है कि जब हम लोग ओवरऑल समझने की कोशिश करते हैं तो ओवरऑल सिनेरियो के अंदर तो हमको यही देखने को मिलेगा कि इनकी सिचुएशन पूरी तरह से बदल गई, गाड़ी पलट जाती है, चंद्रगुप्त टू सत्ता के ऊपर आएंगे, वो ध्रुव देवी को बचाते हैं, उनके साथ उनकी शादी करवाते हैं और शकास को डिफीट करते हैं। चंद्रगुप्त टू का जीवन के अंदर अब एक ही ध्येय बचा था कि हमरे जीवन का एक ही मकसद है। बोले क्या मकसद है? बोले हम vikramaditya के रूप में हैं, हम ये ध्यान रखेंगे कि अल्टीमेटली अब हम लोग गुजरात से लेके पूरे भारत तक अपना साम्राज्य विस्तरण करें सर, ठीक है ना, getting point. Okay, so we will find कि name after his grandfather Chandragupta two was a capable ruler who had ruled for 40 years from 375 to 415 C. He came to power after succession struggle with his brother Ramagupta. मैंने आपको बताया रामगुप्त एक्चुअली ओरिजिनल राजा थे सर, ठीक है ना, समझे। He is also known as Vikramaditya and Ramagupta को हटा के he came to power and he established himself. अब इंटरेस्टिंग कहानी आपको मिलती है सर, ठीक है। Throughout the course of history we do not find the name of Ramagupta anywhere. सुनिए, पूरे गुप्ता एरा की हिस्ट्री में, वो चाहे पॉलिटिकल हिस्ट्री हो, वो चाहे एपिग्राफी हो, वो चाहे कॉइन्स भी हो, रामगुप्त के बारे में हमको बहुत ही कम इंफॉर्मेशन पता है। अब ऐसा क्यों है? तो उसके पीछे का कारण था कि एक तो बहुत ही ये पराजित राजा थे, he was a defeated king, right.
दूसरा कारण आपको ये भी हो सकता है कि रामगुप्त की जो टेन्योर था it was not successful tenure, मतलब उस पीरियड में जो घटनाएं हुई थी वो तो ऑब्वियसली दर्शाता है कि वो सक्सेसफुल था नहीं। तो because neither it was successful neither it was well established tenure, तो this would have resulted into a condition where इनको एलिमिनेट किया गया हिस्ट्री से। तो चंद्रगुप्त टू जब सत्ता के ऊपर आए तब इनको बड़े ही चैलेंजेस फेस ऑफ करने पड़े हैं। So when Chandragupta two came to power, we will see कि Chandragupta two had to see multiple face offs. अब आप देखिए कि चंद्रगुप्त टू का थोड़ा इतिहास चर्चा में लेते हैं। Let us try to see the story of Chandragupta two and let us try to understand कि what Chandragupta two will be doing as a ruler. So from 375 to 415 CE Chandragupta two अपने आप को एस्टेब्लिश करते हैं। इन्होंने इनिशियली अपने आप को वी विल सी कि vikramaditya के टाइटल के रूप में भी दिया था, पर vikramaditya जब तक सक्सेसफुल नहीं होता उसके पीछे के बहुत सारे कारण हैं और आपको एक पर्सपेक्टिव मिलेगा। भारत में कोई भी राजा अपने आप को vikramaditya तभी कहता था जब कोई विदेशियों को डिफीट करता था। विदेशी मतलब स्थानिक राजाओं को ना डिफीट करते हुए, when you defeat a foreign rulers तो they used to claim that I am so powerful कि मैंने विदेशी राजाओं को भी पिटाई कर दी और उनको भी पराजित किया है और अपने आप को एस्टेब्लिश किया है। चंद्रगुप्त टू की कहानी भी ऐसी है कि उन्होंने vikramaditya का टाइटल दिया, उसके पीछे का कारण है क्योंकि उनको लग रहा था कि भाई देखो मेरे पहले वाले राजा ने सब कुछ जीत लिया है डायरेक्टली और इनडायरेक्टली, पर प्रॉब्लम एक ही रीजन से है और वो रीजन है दैट इज द गुजरात. क्योंकि गुजरात के अंदर बैठे हुए वेस्टर्न क्षत्रप्स जो शक डायनेस्टी के राजा थे वो पाटलिपुत्र के लिए कभी भी हंगामा क्रिएट कर सकते हैं, तो उसको कैसे भी स्टॉप करना पड़ेगा। ऊपर से एक बार ऑलरेडी इनफैक्ट इन्होंने पाटलिपुत्र के ऊपर आक्रमण भी किया और पाटलिपुत्र की जो महारानी थी जिनका नाम था ध्रुव देवी, उनको उठा के लेके जाने की भी कोशिश की, मैंने आपको बताया, ठीक है। इन सब का परिणाम ये मिलता है कि चंद्रगुप्त टू उसके बाद बहुत गुस्से में आ गए थे कि कैसे भी करके ये शक डायनेस्टी को डिफीट करेंगे और अपने आप को वेल एस्टैब्लिश कर देंगे सर, ठीक है। प्रॉब्लम ये था कि अपने आप को वेल एस्टैब्लिश करने के पीछे भी वी विल सी कि चंद्रगुप्त टू के सामने बहुत सारे चैलेंजेस थे।
उनको डर ये था कि मैं गुजरात के ऊपर आक्रमण करूं पर सेंट्रल इंडिया से मेरे ऊपर कहीं से आक्रमण ना हो जाए, वेस्ट इंडिया से कहीं से आक्रमण हो जाए, मेरे साथी मेरे सहयोगी मेरे सामने विद्रोह ना कर दे, क्योंकि samudragupta ने जिस तरह से आयरन हैंड से रूल किया था तो लोग तो मौका ही ढूंढ रहे थे कि मौके पे चौका कब मारा जाए। मौके पे चौके मारने का मतलब यह है कि they are looking for an opportunity कि अगर विद्रोह करने के समय आता है तो कर भी देंगे सर, ठीक है। तो इन परिस्थितियों में based in this circumstances we will find कि the Shakas who had attacked over Pataliputra and Chandragupta too who had newly come to power, he was looking for an opportunity कि ये शकास को कैसे डिफीट करें। शकास को डिफीट करने के लिए उसको ये समझ में आया कि मुझे पाटलिपुत्र के आजू-बाजू में ऐसे अपने लोगों को क्रिएट करना है जो मेरे साथ ही रहे। और इन परिस्थितियों में वी विल फाइंड कि उसने दो कार्य किए। उसने दक्खन के अंदर जाके अपनी बेटी की शादी करवा दी, क्योंकि उसको पता है कि गुजरात दक्खन बाजू-बाजू में है। दक्खन की डायनेस्टी अगर मेरी साथी रहेगी तो ऑटोमेटिकली मुझे यहाँ कोई प्रॉब्लम नहीं होगा सर, ठीक है। और दक्खन में आई हुई थी वाकटका डायनेस्टी। ये वाकटका डायनेस्टी के साथ उसने अपनी डॉटर प्रभावती गुप्ता की शादी करवा दी। इस तरह से दक्खन के अंदर उसने अपना होल्ड बना दिया, बिकॉज मैट्रिमोनियल अलायंसेस तो मैंने आपको पहले भी कहा कि खाली दो व्यक्ति के बीच में नहीं होते, परिवार के बीच में होती है। और परिवार की लेजिटिमेसी मिलती है तो फिर कोई दिक्कत ही नहीं है जीवन के अंदर से। प्रभावती गुप्ता को दक्खन में भेजा, सेंट्रल इंडिया के अंदर नाग डायनेस्टी के साथ खुद भी अपनी मैट्रिमोनियल अलायंसेस की और वहां पे भी उसने अपना दबदबा एस्टेब्लिश किया और साथों साथ गुजरात जीत लिया और गुजरात के जो शक डायनेस्टी के रूलर्स थे उनको डिफीट किया, अपने आप को टाइटल दिया vikramaditya, अपने आप को टाइटल देता है शकारी। बोले मैं शिकारी हूं शकों का, मैं किसका शिकारी हूं? I am the destroyer of the Shakas. ये बड़े चर्बी करते थे, ये 200 साल से रूल कर रहे हैं वेस्ट इंडिया के अंदर। They are ruling in the regions of West India from almost 200 years. Now किसी के अंदर डेयरिंग है कि हमारे ऊपर आक्रमण करके दिखाए, है ना? हम भी है जोश में, बातें कर होश में ना, यू ना आंखें दिखा सर, है ना, सैलारो सैलारे क्या बोला फिर बोल रहे। After defeating the Shakas of the Gujarat and the Western India, that is the Western Kshatraps, he gave himself the title of Vikramaditya and Shakari. दो टाइटल दिए। vikramaditya क्यों? क्योंकि फॉरेन रूलर्स को डिफीट करने के बाद भारत के स्थानिक राजा अपने आप को vikramaditya का टाइटल देंगे, देंगे और देंगे।
भारतीय परंपरा ऐसी रही है कि एक ऐसा राजा जिसने विक्रम स्थापा है, he has established some big achievement, okay, and defeating the foreign rulers was also one of the bigger achievement that can be done by any king of that era, है ना। उस पीरियड में कोई राजा इतना बड़ा अचीवमेंट करता है, बहुत बड़ी बात थी सर, ओके। तो चंद्रगुप्त टू को vikramaditya के टाइटल के साथ भी नवाजा गया। And after defeating of the Shakas, he was also given the title of Shakari as well, both the title. Vikramaditya because he defeated the foreign rulers and Shakari because he defeated the Shakas themselves. बोले देखो आए थे मेरे ऊपर आक्रमण करने, हमारे भैया के ऊपर आक्रमण किया है ना, ये तो हम थे जिन्होंने लाज बचाई। It was me who made sure कि मैं इनको भगाऊं यहाँ से, वरना इन्होंने जो स्थिति का निर्माण किया था वो कोई बद से बदतर स्थिति आपको यहाँ से देखने को मिलती है सर, ठीक है। And this is how you will find कि Chandragupta two extended the limits of the Gupta empire by conquest and matrimonial alliances sir, ठीक है ना, गेटिंग ऑफ पॉइंट, ओके। सुनिए मेरी बात, by conquest and matrimonial alliances, दो मैट्रिमोनियल अलायंसेस की, एक तो नाग डायनेस्टी के साथ खुद की अलायंस करता है, नाग डायनेस्टी सेंट्रल इंडिया में थी। दूसरा कदम्ब डायनेस्टी के रूलर्स आपको देखने को मिलेंगे साउथ इंडिया में, कर्नाटका में, कदम्ब सर, ठीक है ना, यहाँ पे थे दक्कन के नीचे, कदम्ब ऑफ मैसूर या बनवासी, नॉट मैसूर, बनवासी, ये कर्नाटका के अंदर आई हुई जगह है। ये कदम्ब डायनेस्टी के राजाओं के साथ भी इसने मैट्रिमोनियल अलायंसेस किए। सेंट्रल इंडिया में नाग डायनेस्टी के राजाओं के साथ भी मैट्रिमोनियल अलायंसेस किए। दक्कन के अंदर वाकाटका में खुद की डॉटर प्रभावती की शादी करवाई और वहां पे प्रभावती इवेंचुअली डिफेक्टो रूलर बन जाती है, क्योंकि जिस राजा के साथ इनकी शादी होती है वो राजा की मृत्यु हो गई कुछ सालों के बाद। And Prabhavati ruled the state as a rajmata, regent के रूप में, अपने संतानों की ध्यान रखने के लिए। जैसे ये बाहुबली आपने देखा होगा, तो बाहुबली के अंदर वो क्या नाम है, शिवगामी देवी, शिवगामी देवी की जो कैरेक्टर है वैसी ही आपको यहाँ से मिलेगी सर। खैर, so what do we see over here कि in this case we will come to know कि उन्होंने अपनी डॉटर प्रभावती की शादी की वाकाटकास के साथ, जो दक्खन में रूल करते हैं, और इन सब के कारण उनको एक अलायंसेस मिलती है। ये अलायंसेस का परिणाम ये हुआ कि वो गुजरात के ऊपर शक डायनेस्टी थे उसके ऊपर अटैक कर पाए। तो आप समझने की कोशिश करिए कि शादी ब्याह करने से आपको स्ट्रेटेजिक फुटहोल्ड मिलता है in building up an empire and ruling for longer course. इससे बढ़िया उदाहरण आपको गुप्तास के अलावा कहीं पे नहीं मिलेगा सर, ठीक है। आप सोचिए कि by conducting matrimonial alliances Among the neighbours you are able to create your very good foothold. आप अपना एस्टैब्लिशमेंट वहां पे कर पाते हो। इससे बढ़िया एग्जाम्पल और कहाँ पे मिलेगा आपको सर, ठीक है ना, गेटिंग वन पॉइंट, ओके। तो वी विल सी कि the Guptas were able to make a very strong state and over a period of time ये जो शक डायनेस्टी की 400 साल पुरानी इतिहास थी उसको चंद्रगुप्त टू ने खत्म कर दिया। ये शक रूलर्स मूलतः से वेस्टर्न क्षत्रप्स की एक ब्रांच हुआ करते थे एंड ये लोग ऑलमोस्ट 300-400 साल से वेस्टर्न इंडिया में रूल कर रहे थे। गुजरात जीतना उसके लिए बहुत ही ज़रूरी था और गुजरात जीतने के लिए उसने मैट्रिमोनियल अलायंसेस का भर भर के सहारा लिया। ये मैट्रिमोनियल अलायंसेस उसको हेल्प करती है बाय विनिंग ओवर गुजरात, और गुजरात जीत लिया उसका मतलब ये था कि भाई साहब अब पैसा ही पैसा होगा। लोग कहते हैं कि गुजरात में लोग बिजनेसमैन ज़्यादा है, व्यापार ज़्यादा करता है, पर यहाँ का खून ही वैसा है, व्यापारिक सोच है लोगों की। समुंदर किनारा है, कोस्टल एरिया है, पीपल थिंक अबाउट कि यार बिजनेस कैसे बन सकता है, छोटा बड़ा कोई भी हो। तो ये छोटा और बड़ा बिजनेस का जो थॉट प्रोसेस है ये तो सदियों से चल रहा है, और इसका लाभ भी अगर आप देखोगे तो गुजरात के अंदर से मिलेगा अब गुप्तास को, क्योंकि over a period of time Gujarat का समुंदर किनारा इनके लिए बहुत फायदेकारक रहा। गुजरात और महाराष्ट्र के बीच में आपको एक तो भरूच देखने को मिलता है। ये भरूच को उस पीरियड में कहते थे भृगकच्छ। भृगकच्छ की कहानी आपको देखने को मिलेगी कि इससे रेवेन्यू काफी आता था। दूसरा आपको मिलता था सोपारा। सोपारा इज नाला सोपारा, ये मुंबई के पास है सर, ठीक है। And we will see that यहां से भी इनको रेवेन्यू मिलने शुरू हो गई। तो by winning over Gujarat Chandragupta two was able to make one तीर एंड नहीं, वन तीर एंड मल्टीपल निशानास। एक तीर से उसने बहुत सारे निशाने अचीव किए। He was able to win over political sense, he was able to expand his empire, he was able to get good revenue out of Gujarat. अब गुजरात से जितना पैसा आएगा वो कहीं और री इन्वेस्ट होगा, व्यापार के रूप में, एक्सपांशन के रूप में, जो भी पैसा आएगा वो कहीं री इन्वेस्ट होगा सर, ठीक है। तो चंद्रगुप्त टू तक आते आते वी विल सी दैट काफी बड़ा एक्सपांशन होने की शुरुआत हो जाती है, और ये एक्सपांशन का ही परिणाम था वेयर वी विल सी कि चंद्रगुप्त टू ने फिर दिल्ली की तरफ अपनी ध्यान निकाली, और दिल्ली में आज के नॉर्थ वेस्ट इंडिया को जब उसने जीता तो मेहरौली का जो पिलर इंस्क्रिप्शन है वो इंस्टीट्यूट किया सर। मेहरौली पिलर इंस्क्रिप्शन शायद तक अभी मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया कि इसकी क्या सिग्निफिकेंस रही है सर, ठीक है। मेहरौली पिलर इंस्क्रिप्शन हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्यों है, उसके पीछे के दो कारण हैं।
इसमें चंद्रगुप्त वन या चंद्रगुप्त टू लिखा ही नहीं गया है। बहुत सारी किताबों में जैसे तमिलनाडु में लिखा है ये चंद्रगुप्त वन से था। रियलिटी ये है कि ये इंस्क्रिप्शन में खाली एक ही नाम लिखा गया है, वो है चंद्रा। अब आप समझने की कोशिश करिए कि चंद्रा चंद्रगुप्त टू था ना कि चंद्रगुप्त वन था, क्योंकि चंद्रगुप्त वन तो अभी तो अपने आप को सेटल करने में ही टाइम लगा देता है। Chandragupta one will make sure that he will be taking maximum of his time in the settlement. Settlement का मतलब यह है कि वो थ्रू आउट अगर आप समझोगे तो अपने आप को बोलेगा कि देखो अब तो सेटल करने का टाइम है एंड अभी साम्राज्य कहाँ विस्तरण करेंगे। साम्राज्य विस्तरण किया samudragupta टू ने और चंद्रगुप्त टू ने, और ये चंद्रगुप्त टू ही था जो वी विल फाइंड कि दिल्ली तक जाता है, और दिल्ली तक जाने के बाद वहां पे अपना हम लोग कह सकते हैं कि पॉलिटिकल एक्सपांशन तैयार किया, और उसने वहां पे मेहरौली पिलर इंस्क्रिप्शन में बताया है कि मैंने बंगाल वाला रीजन भी जीत लिया था और मैं आसाम की तरफ भी जाने की कोशिश कर रहा था, मैंने वंग भी जीता हुआ था, वंग, वंग इज द बंगाल। एंड मेहरौली में ही उसने एक जगह दी है जिसका नाम है बहिल खास। लोग कहते हैं कि बहिल खास कोई और जगह नहीं थी पर सेंट्रल एशिया थी, ये शायद बल्ख वाला रीजन होगा। कुछ ऑथर्स का मानना है कि बहिल का कोई और जगह नहीं थी पर ये पंजाब के वेस्टर्न एरिया में होगा। पर पंजाब से लेके बंगाल तक विस्तार ये पूरा का पूरा चंद्रगुप्त टू के द्वारा जीता गया था। ये दर्शाता है कि गुप्ता डायनेस्टी के दौरान in the Gupta period we will see कि good number of expansion had taken place. Okay ना, समझे। चंद्रगुप्त टू के पीरियड में ही वी विल सी कि उसने अपने आप को एस्टेब्लिश किया and he had defeated multiple rulers as well. He was able to defeat the Hun, the Kambojas and the Kiratas who were living in the foreign areas as well, sir. ठीक है, एक ग्रेट एडमिनिस्ट्रेटर और कॉन्करर के रूप में भी कंसिडर किया गया है और इनको अलग-अलग नाम से भी पहचानते हैं। ये नाम के अंदर अगर आप देखोगे तो विक्रम, देवगुप्त, देवराज, सिम्हा विक्रम, विक्रमादित्य, शकारी। शकारी और विक्रमादित्य बहुत ही प्रोमिनेंट नाम है क्योंकि इनके सिक्कों के ऊपर इनके नाम से बारे में पता चलता है। इनफैक्ट चंद्रगुप्त टू की कहानी में आपको ये भी मिलता है कि आपको सिल्वर के कॉइन्स भी मिल जाएंगे सर, है ना। सो वी विल सी के good number of silver coins were issued by the Chandragupta two. In fact इस पीरियड में भी हमारा रोमन एम्पायर के साथ व्यापार चालू ही रहा है, इसके भी एविडेंसेस हमको मिलते हैं। ये चंद्रगुप्त टू का ही पीरियड था जहां इनके कोर्ट के अंदर नवरत्नस भी मिलेंगे, नाइन ज्वेल्स, नाइन एक्सपर्ट्स आपको मिल जाते हैं। ये नाइन ज्वेल्स में कालिदास थे, अमर सिन्हा थे, शंकु हुआ करते थे, हरिसेन आपको थोड़े समय फिर उसके बाद उनकी तो मृत्यु हो जाती है सर, ठीक है ना, समझे। धन्वंतरी आपको मिल जाते हैं।
आपको कहा पणक देखने को मिलेंगे सर, ठीक है। और इन्हीं के ही कोर्ट में फाहियान भी आया। अब ये जो नवरत्नस कौन थे और इनका क्या कंट्रीब्यूशन था, इसको हम लोग आगे की क्लासेस के अंदर डिस्कस करेंगे, अभी नहीं करवा रहा हूँ। बट हमें एक आइडिया रहना चाहिए कि इनके पीरियड में सिल्वर के कॉइन्स भी इश्यू किए गए और गुप्ता साम्राज्य अपनी पीक के ऊपर गया सर। अब होता क्या है कि चंद्रगुप्त टू तक तो गाड़ी बहुत बढ़िया चल रही थी और चंद्रगुप्त टू बेसिकली जब इनकी मृत्यु हुई इसके बाद हमको देखने को मिलता है कि गुप्ता साम्राज्य के अंदर थोड़ी बहुत पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी क्रिएट हुई। ये इंस्टेबिलिटी ही थी जो अल्टीमेटली 550 तक आते आते वी विल सी कि गुप्ता डायनेस्टी का एंड कर देगी सर। तो ये जो gupta period की हिस्ट्री है और इसकी जो कहानी है उसको आगे के एक क्लास के अंदर कंटिन्यू करेंगे and we will conclude it down with respect to the history of the Guptas कि कुमार गुप्त और स्कंदगुप्त के बाद क्या हुआ, लेटर गुप्तास तक आते आते इनका डिक्लाइन कैसे हुआ, और नेक्स्ट क्लास के अंदर इनके administration, economy, art and culture और गोल्डन एज था कि नहीं था, इसके रिलेटेड जो डिबेट हो रहा है उसके ऊपर भी चर्चा करेंगे। पर आज इतना ही रखते हैं क्योंकि we have got enough of the masala. हमने गुप्तास में ऑलमोस्ट दो तीन राजाओं के बारे में पढ़ा है। इसके बाद वाले राजा एडमिनिस्ट्रेटिव पॉइंट ऑफ व्यू से थोड़े कम हैं क्योंकि इनके ऊपर विदेशी आक्रमण बहुत हुए थे। जैसे हूण डायनेस्टी का आक्रमण आपको यहाँ से मिल जाएगा और बहुत सारी कहानी आपको मिलती है, तो इसके लिए हम उनको आगे करेंगे। बट ये एक पूरी कहानी है गुप्तास की सर, है ना। बाय द वे इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा क्योंकि ये थीमेटिक अंडरस्टैंडिंग आपके लिए ही मैं लेके आता हूँ। आई वांट यू कि आप इसका लाभ उठाइए सर, ठीक है ना, समझे। और जैसे जैसे आगे चलेंगे तो वैसे वैसे मैं आपको पढ़ाता रहूँगा गुप्तास के बारे में। ये आपकी रनिंग नोट्स भी बन जाएगी। यहाँ जो मैं जितना व्हाइट बोर्ड के अंदर करा रहा हूँ, ये व्हाइट बोर्ड में करवाने का इंटेंशन यही है कि आप इसके ऊपर रनिंग नोट्स बनाइए इस तरह से सर, ठीक है ना, कि शकारी का टाइटल ले लिया, डायरेक्ट इनडायरेक्ट कॉन्क्वेस्ट, samudragupta क्या कर रहा है, लोकल एरियाज नॉर्थ इंडिया में कैसे उसने आर्यवर्त को एनेक्स किया है, बाकी सबको एनेक्स नहीं किया है, क्यों ऐसी पॉलिसीज अपनाई है सर, ठीक है। तो बहुत सारी कहानी आपको मिलेगी। तो आज इतना ही है एंड uh, मैं आपको फिर से वेलकम करूंगा कि अगर आप हमारे साथ अनअकैडमी प्लस में जुड़ना चाहते हो तो you are most welcome to join us on the platform. Description box में लिंक अवेलेबल है। ये कोड को यूज करिए PNLIVE and get the maximum of the discount as well sir, ठीक है। आप अधिक से अधिक डिस्काउंट आप गेन कर पाएंगे। मेरे नए कोर्सेज मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री आपको मिलेगा in the next month and ये prelims के पहले ख़त्म भी हो जाएगा सर, ठीक है। तो out of you any students who are ready to join the modern Indian history course, I welcome you कि आप इसके अंदर जुड़ जाइए सर, ठीक है। बाकी मेरा आर्ट एंड कल्चर का अभी भी कोर्स चल रहा है, I am also running a live course on art and culture, आप इसको भी अटेंड कर पाएंगे if you take the subscription in a day और टू, क्योंकि ये फरवरी के फर्स्ट वीक तक चलेगा, ये सेकेंड वीक के आसपास ये मॉडर्न हिस्ट्री का कोर्स शुरू हो जाएगा सर। ओके, तो आज यहाँ पे ख़त्म करते हैं, let us conclude it out as well and thank you very much for all your appreciation. And आपकी कोई भी क्वेरीज होगी तो आप हमारे कॉन्टैक्ट नंबर के ऊपर कॉल कर सकते हो, 8585858585 ऑफिशियल नंबर है अनअकैडमी की टीम का, आपको हेल्प करेंगे with respect to any kind of referrals और any kind of admission related queries. बाकी तो मैं आपको लाइव क्लासेस के अंदर मिलूंगा on the platform. PNLIVE signing it out. आज का क्लास यहाँ पे ख़त्म करते हैं। Like, share and subscribe to this platform. I'll see you in the next class. Till then, keep studying. All the best. Thank you very much and Jai Hind.